बच्चा लोग, once again welcome on VEDANTU NEET MADE EJEE. Here is Amrita ma'am and today we are going to start with one chapter of class 11 जो कि है the living world. Chapter number 1 ही है ये। The living world chapter में बेसिकली हम लोग बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बेसिक्स के बारे में जानते हैं, क्योंकि अब से क्योंकि आप क्लास 11th में एंटर हुए हैं, क्लास 11 के जो भी स्टूडेंट्स रहते हैं उनके लिए सबसे पहले ये जानना जरूरी होता है कि बायोलॉजी के अंदर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। And we can start it with the best possible thing, the living organisms. हमारे आसपास में क्या-क्या लिविंग ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है उसकी पूरी इंफॉर्मेशन हम इस लेक्चर uh, के अंदर देखते हैं। So let's proceed with the session बच्चों, फटाफट से शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की। सबसे पहले लेक्चर स्टार्ट करने के पहले I would be requesting each and every one of you to please share this lecture with all of your friends and don't forget to like this video after watching this complete lecture. Subscribe if you are a non-subscriber, subscribe to VEDANTU NEET MADE EJEE because हम लोग यहीं पर मिलने वाले हैं, ठीक है, यहीं पर हम लोग कंप्लीट बायोलॉजी पढ़ने वाले हैं। So don't forget to subscribe this channel. अब शुरुआत करते हैं इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ते हैं। इस चैप्टर में हम लोग कंटेंट्स देख लेते हैं। पहले हम लोग क्योंकि रैशनलाइज सिलेबस 2023-24 को फॉलो कर रहे हैं इसलिए न्यू एनसीईआरटी वाला पोर्शन पढ़ेंगे, ठीक है। उसमें सबसे पहले आप पढ़ते हैं diversity in the living world and फिर पढ़ते हैं टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज। ये दो मेजर कंटेंट्स है इस चैप्टर के अंदर जो कि हम लोग कवर अप करते हैं। शुरुआत करते हैं हमारी different different diversity in the living world से। तो बेसिक इंट्रोडक्टरी पोर्शन समझते हैं, ठीक है। अच्छा, एक बात और बता देती हूँ, इस क्लास के अंदर मैं आप लोगों के लिए एनसीईआरटी को भी रीड करूंगी। जो जो भी हमारे एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट लाइंस हैं सबको मैं हाईलाइट करती जाऊंगी ताकि आप लोगों का मेरे साथ साथ में एनसीईआरटी का भी रिविजन होता जाए। ओके, सो लेट्स बिगिन। देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको क्या क्या नजर आ रहा है, तो आप मुझे बोलेंगे मैम मुझे नजर आ रहा है पोलार बेयर्स। बच्चों ये कहाँ पर दिख रहे हैं? ये दिख रहे हैं कहीं पर ऐसे एरिया में जो कि बहुत ठंडे एरियाज हैं जहां पर आइस है, ठीक है, पोलार एरियाज हैं। ये क्या दिख रहा है आपको? आपको नजर आ रहा है ये डेसिड्यूअस फॉरेस्ट, जहां पर अक्सर ही बहुत पत्ते गिरे हुए हमें नजर आते हैं। अक्सर लोग इसको वॉलपेपर लगा लेते हैं अपना, इजंट it? फिर ये है हमारे पास में कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि मेराइन फिशेस हैं, यहाँ पे मेराइन पॉरीफेरा भी नजर आ रहे हैं। बेसिकली वो ऑर्गेनिज्म जो कि सी वाटर में दिख रहे हैं। फिर यहाँ पर क्या दिख रहा है आपको? दिख रहा है कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि फ्रेश वाटर के आसपास में दिख रहे हैं, जैसे कि कुछ बर्ड्स हैं जो कि माइग्रेटरी बर्ड्स हैं, ये फ्रेश वाटर के आसपास में आपको नजर आ रही हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या दिख रहा है? आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे भी हैं जो कि डेजर्ट एरियाज में रहते हैं जहां पर बहुत सूखा है, अत्यधिक सूखे में भी आसानी से सर्वाइव कर पा रहे हैं। एंड कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि आपको नजर नहीं आ रहे हैं लेकिन वो इस हॉट सल्फर स्प्रिंग में प्रेजेंट है, वो है कुछ ऐसे बैक्टीरियाज जिन्हें हम बोलते हैं थर्मोफिलस बैक्टीरियाज।
ये कौन से बैक्टीरियाज होते हैं बच्चों? ये वो बैक्टीरियाज हैं जो कि बहुत ही ज्यादा हाई टेम्परेचर पे भी सस्टेन कर जाते हैं, जिंदा रहते हैं, ठीक है। 90 डिग्री से भी ऊपर टेम्परेचर यहाँ पर है जहां पर वो आसानी से जिंदा रहते हैं। तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि living organisms different different habitat occupy करके बैठे हुए हैं, अलग-अलग जगह पर रहते हैं। इनफैक्ट सभी जगह पर हम कोई ना कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स को देख ही पा रहे हैं, इजंट it? तो डाइवर्सिटी कितनी ज्यादा है कि ऑलमोस्ट सारे ही टाइप के हैबिटेट में हमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स देखने को मिल रहे हैं। इनफैक्ट आपके आसपास में, आपके एनवायरनमेंट में, आपके हवा में, इनफैक्ट मेरे आसपास में भी राइट now इस हवा में बहुत सारे बैक्टीरियाज भी ऐसे होंगे जो मुझे नजर नहीं आ रहे, but they are still present. हो सकता है कि कुछ वायरसेस भी हों, हो सकता है कि कुछ फंगल स्पोर्स भी हों, बट मुझे वो नजर नहीं आ रहे हैं। So there are different organisms, some which we can see, some which we are not able to see, but they are still present. वो फिर भी प्रेजेंट है, ठीक है। अब यार ये देखिए क्या फीलिंग आ रही है, ऐसा लग रहा है कि वाओ सो ब्यूटीफुल, ये इतना अच्छा लग रहा है ग्राउंड जहां पर एक हॉर्स दौड़ रहा है, गैलोपिंग कर रहा है। हमें दिख रहे हैं ये कितने सुंदर माइग्रेटरी बर्ड्स जो कि दूर दूर से उड़कर कहीं पर आके माइग्रेट करते हैं, वहीं रहते हैं टेम्पररी टाइम बीइंग के लिए, फिर वापस अपने जगह पर चले जाते हैं। फिर आप देखिए ये कितना सुंदर वैली दिख रहा है हमें फ्लावर्स का, कोई भी क्यों नहीं देखना चाहेगा। यहाँ पर कोई भी बैठ जाएगा तो उसे लगेगा वाओ घंटों तक ये निहारते रहो फ्लावर्स को, यहाँ से उठने की इच्छा ही नहीं हो रही है, ऐसी फीलिंग आएगी। फिर ये देखिए ये शार्क है, मैं इसके ज्यादा पास जाऊंगी तो ये मेरे पे अटैक भी कर सकती है, क्योंकि शार्क्स प्रेडेटिंग नेचर की होती है, अटैकिंग टेंडेंसी होती है इनकी, पर इन सब की अपनी अपनी ब्यूटी है बच्चों, ठीक है। ये सारे ही सीन्स हम देखना बहुत पसंद करते हैं। इनफैक्ट कई सारे लोग मैंने देखे हैं डिस्कवरी चैनल लगा के देखते ही इसलिए है क्योंकि उनको दिख रहे होते हैं डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स, उनके डिफरेंट डिफरेंट बिहेवियर, ठीक है। तो ये हुई बात कि कितना सुंदर है हमारे आसपास का नेचर, ब्यूटी है इस living world में, ठीक है। अच्छा, क्या सारे के सारे living world में जितने भी ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है सब में बहुत प्रेम भाव है, बहुत मिलनसारिता है? Not necessary, ऐसा नहीं है, क्योंकि एग्जिस्ट करने के लिए कुछ लड़ाइयां भी होनी बहुत जरूरी हैं, इजंट it? तो क्या मैं बोलूंगी कि कभी भी कोई भी शेर के सामने कोई डियर आ गया या कोई गोट आ गई, कोई बफेलो आ गई, कोई काउ आ गई, तो शेर उसके साथ में बहुत प्यार से hello hi how are you ऐसे करेगा, खाना खा के जाना हो? नहीं ना। शेर क्या बोलेगा कि अच्छा ये दिख रहा है, जाके अटैक करेगा उसके ऊपर। In fact group of lions उस एनिमल पे अटैक करके उसको टारगेट बनाएंगे, उसको मिल बांट के खा जाएंगे, इजंट it? ये क्या हुआ? ये हुआ इकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट के और ऑर्गेनिजम्स के अंदर कॉन्फ्लिक्ट भी देखने को मिलते हैं। It's not necessary कि उनमें बहुत ही प्रेम भाव सद्भावना दिखे, लेकिन जरूरी नहीं है कि हमेशा ही इनके अंदर दुर्भावनाएं कॉन्फ्लिक्ट दिखे। कई सारे ऑर्गेनिजम्स में आपको इकोलॉजिकल क्या देखने को मिलेगा? कोऑपरेशन। कोऑपरेशन से काम कर रहे हैं, बड़े प्यार से साथ में मिलकर काम कर रहे हैं। Like can we see these? यहाँ पर आपको बहुत सारी एंट्स देखने मिल रही हैं बच्चों। These are the ants here.
Isn't it? ये एंट्स को देख के क्या लग रहा है कि जो एंट्स हैं इन्होंने क्या कर लिया, एक ब्रिज बना लिया नीचे और अपने ऊपर से दूसरे एंट्स को जाने दे रही है। ये दो चट्टानों के बीच में गैप इनके लिए बैरियर नहीं था, बल्कि इन्होंने एक दूसरे की हेल्प करके उस बैरियर को भी क्रॉस कर दिया। ऐसे हनी बीज भी होती हैं। हनी बीज जो होती है उसके अंदर भी हम देखते हैं बहुत कोऑपरेशन है, बहुत म्यूचुअलिज्म है कि एक छत्ता बनाती है कुछ मधुमक्खियां स्पेसिफिकली you know nectar collect करने के लिए है, एक कैटेगरी क्वीन बी की सिर्फ एग ले करने के लिए है, ड्रोन्स सिर्फ स्पर्म बनाने के लिए है। कितना सारा कोऑपरेशन में काम कर रहे हैं तब जाके वो एक कॉलोनी के फॉर्म में आसानी से प्यार से रह पा रहे हैं। दो चीजें हमने देखी, इकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट, इकोलॉजिकल कोऑपरेशन। क्या आपको ऐसा लगता है कि हमारी बॉडी के अंदर मॉलिक्यूलर लेवल पर भी एक कॉन्फ्लिक्ट और कोऑपरेशन देखने को मिल सकता है? Do you ever feel like that कि हमारे बॉडी में भी कॉन्फ्लिक्ट होगा, हमारी बॉडी में भी कोऑपरेशन होगा? सो यस, अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल बता रही हूँ जो कि कॉन्फ्लिक्ट का एग्जाम्पल है, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट का एग्जाम्पल है जो कि देखिए। So see this, this is basically हमारी बॉडी में ग्लूकोज के लेवल के रिस्पेक्ट में दो मॉलिक्यूल्स आपस में कॉन्फ्लिक्ट या एंटागोनिस्टिक बिहेवियर शो कर रहे हैं, एक दूसरे के ऑपोजिट, ठीक है। जैसे ही हमने कुछ आइसक्रीम वाइसक्रीम खाया, तो जैसे ही हमने आइसक्रीम खाया हमारी बॉडी में वो जाएगा स्टमक, इंटेस्टाइन जाके फिर अब्जॉर्ब हो जाएगा और हमारे ब्लड में पहुंच जाएगा। तो जैसे ही हमने आइसक्रीम में कुछ मीठा खाया, हमारी ब्लड की शुगर एकदम से बढ़ जाती है। एकदम से ब्लड की शुगर जो बढ़ जाती है उसके कारण से एक ग्लैंड को हम सिग्नल भेजते हैं, क्या कि ब्लड में बहुत शुगर बढ़ गई है, कम करो थोड़ा सा इसको, कहीं पे भेजो, स्टोर कर दो। सो, इसके रिजल्ट के तौर पे इंसुलिन नाम का एक हार्मोन सिक्रेट होता है। ये इंसुलिन हार्मोन क्या करता है कि उस ब्लड शुगर को लिवर के पास भेज देता है ताकि ग्लाइकोजन बन जाए, और भी बच गया तो वो फैट सेल्स फॉर्म करवा देता है, एडिपोज टिश्यू, ठीक है। तो फाइनली लिवर जो है या तो फैट सेल्स के अंदर फैट बन के स्टोर हो गई, या तो फिर ये ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर हो गई लिवर के अंदर। लेकिन जब मैंने कहा मैंने जॉगिंग की, रनिंग की, फास्ट वॉकिंग की, बहुत थक गई, कुछ काम कर दिया, तो तब मेरी ब्लड का शुगर एकदम से डाउन हो जाएगा। जैसे ही ब्लड का शुगर लेवल डाउन हो जाएगा वैसे ही पैनक्रियाज नाम का जो ऑर्गन है वो वापस से क्या करेगा, एक दूसरा हार्मोन बना के देगा, और वो हार्मोन है ग्लूकेगॉन। ये ग्लूकेगॉन हार्मोन क्या करेगा बच्चों, ब्लड के शुगर को बढ़ाएगा। लिवर को बोलेगा सुन यार, तेरे पास कुछ स्टोरेज करवाया था ना हमने शुगर का थोड़े दिन पहले, हाँ जी, वो वापस दे, ब्लड में बढ़ानी पड़ेगी। क्यों बढ़ानी पड़ेगी, कम हो गई है। तो ये दोनों इंसुलिन एंड ग्लूकेगॉन, क्या ये एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक हो गए हैं? क्या ये एक दूसरे के लिए ऑपोजिट फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं? यस और नो? तो हम बोल सकते हैं यस, ये एक दूसरे के ऑपोजिट फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। वैसे कुछ हार्मोन्स एक दूसरे के साथ में मिलके एक ही सेम एक्टिविटी के लिए भी काम करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल हो गया एस्ट्रोजन हार्मोन और progesterone hormone female reproductive system में।
ये एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों हार्मोन्स मिलकर फीमेल के यूटेरस के अंदर एंडोमेट्रियल लाइनिंग को थिक मेंटेन करने का काम करते हैं। तो देखो यार, living world की शुरुआत कर रहे हैं, जब इंट्रोडक्शन की बात कर रहे हैं तो ही देख रहे हैं कि living world में कितना कुछ है जानने के लिए। हम ह्यूमन भी लिविंग है, हम living world में जब रहते हैं तो हमारे पास में बहुत सारी चीजें लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में जानने के लिए होती हैं, ठीक है। तो वो सारी की सारी बातों को हम लोग इस चैप्टर के अंदर कवर अप करने वाले हैं। मैंने जैसे कि कहा था आप लोगों को कि मैं साथ साथ में आपको NCERT के इंपॉर्टेंट लाइंस भी रीड करके दूंगी। So we are here with the NCERT now. So NCERT के कुछ लाइंस को मैं आप लोगों के लिए हाईलाइट करने वाली हूँ, ठीक है। How wonderful is this living world? The wide range of living types is amazing. The extraordinary habitats in which we find living organisms can be cold mountains, deciduous forests, ocean, freshwater lakes, deserts और hot springs. ठीक है, जो कि हमें स्पीचलेस छोड़ देते हैं कि कितना सुंदर है। The beauty of a galloping horse जो कि उचक रहा था, देखा था हमने। माइग्रेटिंग बर्ड्स जो कि उड़ के आ रही थी कहीं से। Valley of flowers, attacking shark evokes a deep sense of wonder. Oh, कितना सुंदर है, ठीक है, वैसे वाला वाओ, ठीक है। The ecological conflict and cooperation, ठीक है, the ecological conflict and cooperation among the members of a population and among the populations of a community or even the molecular traffic inside a cell makes us deeply reflect on what indeed is life. ये हम जान नहीं पाते हैं, हम समझने की ट्राई करते हैं कि लाइफ क्या है। Okay, so is this much understood guys? Please tell me. Just a second, हाँ, okay. So this is where we are going to come across two different questions. हम यहाँ पर दो क्वेश्चंस हमारे सामने आएंगे। पहला, लिविंग और नॉन लिविंग में डिफरेंस क्या है। दूसरा, लाइफ का पर्पस क्या है। हम कौन से क्वेश्चन को आंसर करेंगे? हम डेफिनेटली लाइफ का पर्पस क्या है इस क्वेश्चन का आंसर नहीं करेंगे, because यहाँ पर कोई फिलोसॉफिकल स्पिरिचुअल लेक्चर नहीं चल रहा है। हम एक्चुअली अभी राइट now science के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो हम लोग ट्राई करेंगे आंसर करना what is living as oppose to non living. तो आप लोग के माइंड में बहुत सारे पॉइंट्स आ गए होंगे कि मैम लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उनकी प्रॉपर्टी होती है ग्रोथ, कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स ग्रो कर सकते हैं, ठीक है, एक डेफिनेट ग्रोथ अचीव करते हैं एनिमल्स, और प्लांट्स की ग्रोथ इनडेफिनेट होती है, किसी भी एंगल में उग रहे होते हैं, है ना। फिर हम ऐसे भी तो बोल सकते हैं कि नॉन लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स भी ग्रो करती हैं, जैसे कि माउंटेन्स भी ग्रो करते हैं। तो फिर हम बोलेंगे नहीं नहीं ऐसा नहीं है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पास में और भी कैरेक्टर्स होते हैं, जैसे कि मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म मतलब कि कंटिन्यूअसली रिएक्शंस चल रही होती हैं ह्यूमन बॉडी में, सारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर, प्लांट्स में भी, एनिमल्स में भी, सब में। तो कंटिन्यूस रिएक्शन चल रही होती है, मेटाबॉलिज्म प्रेजेंट होते हैं। मैं बोलूंगी मेटाबॉलिज्म तो मैं एक टेस्ट ट्यूब में भी कर सकती हूँ, कुछ मॉलिक्यूल्स दूंगी, कुछ एंजाइम्स डालूंगी तो रिएक्शन चालू हो जाएगी, मेटाबॉलिक रिएक्शन।
इजंट it? तो आप बोलोगे नहीं मैम, लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। मैं बोलूँगी यस, ये बात सही है कि नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। और कोई पॉइंट? तो आप बोलोगे मैम लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है उनके पास में कॉन्शियसनेस होती है। कॉन्शियसनेस का मतलब कि एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड। मैंने बोला हाय तो सामने वाला पर्सन भी हाय हेलो कुछ बोलेगा, ठीक है। मैंने किसी को ऐसे बोला सुन, तो वो पलट के देखेगा कि क्या हुआ। मैंने आवाज लगाई ओए, तो वो सामने से पलट के कोई बोलेगा यस, यस और नो। तो ये क्या हुआ? ये हुआ हम बोल सकते हैं that we have this consciousness, हमारे पास में ability to respond the changes in the external environment भी प्रेजेंट है, ठीक है। और, और भी कई सारे कैरेक्टर्स ऐसे होते हैं जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पास में होते हैं, नॉन लिविंग के पास में नहीं होते हैं, ठीक है। So there we are easily able to understand what is living, what is non living. बच्चों आज के पहले तक जब भी ये चैप्टर पढ़ाया करते थे तब इस चैप्टर में कई सारे हमें what is living के बारे में तीन चार पेज दे रखे थे एनसीईआरटी ने। अब वो क्योंकि पेजेस हटा दिए गए हैं इसलिए हम उनको डिटेल में कवर अप नहीं कर रहे हैं, बल्कि बेसिक बेसिक डिफरेंसेस के तौर पे हमने वो बात को समझ लिया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे आ रहे हैं जो कि हमारा है diversity in the living world. क्या डाइवर्सिटी प्रेजेंट है इस living world में, उसके बारे में हम लोग समझने की ट्राई करेंगे, ठीक है। तो मैंने कहा इस पूरे पृथ्वी के ऊपर, इस पूरे वर्ल्ड में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है number wise and type wise, जितने भी टाइप्स के लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, जितना भी नंबर है उनका टोटल, उसको कलेक्टिवली मैं बोलूंगी बायोडाइवर्सिटी, लिविंग डाइवर्सिटी, ठीक है। सो बायो मतलब लाइफ, डाइवर्सिटी मतलब डिफरेंट टाइप्स और वेराइटीज। लिविंग टाइप्स कितने हैं, नंबर्स कितने हैं, कलेक्टिवली हम उसे क्या बोलते हैं, बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। तो बायोडाइवर्सिटी का मतलब सबको समझ में आया है क्या? हाँ जी, यस और no? Okay, biodiversity refers to the number and types of organisms present on the earth. इस अर्थ पे जो भी डिफरेंट नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स है, जो भी टाइप्स है, उसको कलेक्टिवली हम लोग बोल रहे हैं बायोडाइवर्सिटी। अब मैं अगर आपसे पूछती हूँ बच्चों, कितने हैं ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स, कितने हैं इस अर्थ के ऊपर, तो हम बोल सकते हैं कि इस अर्थ के ऊपर कुछ 1.7 टू 1.8 बिलियन स्पीशीज प्रेजेंट है, ठीक है। कितनी है? 1.7 टू 1.8 बिलियन स्पीशीज है जिसको हम जानते हैं। इसके अलावा भी और ऑर्गेनिजम्स कंटिन्यूअसली हम डिस्कवर करते रहते हैं। कई बार तो उन जगहों पर जो कि पुरानी जगह है जहाँ की डाइवर्सिटी हम ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन हमें सडनली मालूम पड़ा रहा है यहाँ पर तो एक नया प्लांट का स्पीशीज है, तो ये इस प्लांट का स्पीशीज भी ऐड हो जाएगा इस टोटल नंबर में। कई सारे कंटिन्यूअसली एक्सटिंक्ट होते जा रहे हैं, वो एक्सटिंक्ट हो गए हैं because of certain reasons, adapt नहीं कर पा रहे, ह्यूमन एक्टिविटीज के कारण एक्सटिंक्ट हो गए, उनको हमें माइनस भी करना पड़ता है टोटल स्पीशीज में से।
So new organisms are continuously being found, some are added, some are removed also. ठीक है, जैसे जैसे हम हमारे आसपास में देखना चालू करते हैं, हमारे आसपास की डाइवर्सिटी क्या है, तुम्हारे आसपास की डाइवर्सिटी क्या है, तो तुम बोलोगे मैम मेरे घर के आसपास में मैंने डॉग्स देखे स्ट्रीट पे, ठीक है, कई बार हमारे पेट डॉग्स भी होते हैं, पेट कैट्स होते हैं, पेट बर्ड्स होते हैं, पेट काउज होती है, इजंट it. फिर और क्या है आसपास में, <clears throat> तुम बोलोगे मैम बर्ड्स दिख रही हैं, स्पैरो है, ईगल है, ठीक है, कोई बहुत खेत वेत वाले एरिया में तो पीकॉक भी दिख रहे हैं मैम, है ना, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स आपको आसपास में अपने नजर आते हैं। थोड़ा और आगे जाके देखो बेटा, सिटी क्रॉस करके चले जाओ, तब तुम बोलोगे मैम यहाँ पर तो थोड़ा डिफरेंट टाइप के बर्ड्स दिख रहे हैं, थोड़ा डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म दिख रहे हैं, इंसेक्ट्स का कलर डिफरेंट है, बटरफ्लाइज अलग कलर की दिख रही हैं। और दूर जाओ, जंगल में पहुंच जाओ, बोलोगे मैम मारोगे क्या, <laughs> लेकिन आप जंगल में पहुंच जाओ और वहां जाके देखो कि क्या क्या ऑर्गेनिजम्स वहां पे आपको नजर आ रहे हैं, तो आप बोलोगे मैम यहाँ पर लायन है, ठीक है, ऐसे बोलने के बाद में आप मुझे बता पाओगे कि नहीं पता नहीं है। सो, हम ऐसे बात कर सकते हैं कि जंगल में क्या क्या दिखेगा, तो लायन दिखेगा, टाइगर दिखेगा, लेपर्ड दिखेगा, बेयर दिखेगा, स्नेक्स दिखेंगे, डिफरेंट टाइप के प्लांट्स दिखेंगे जो कि हमें हमारे आसपास नहीं नजर आते, इजंट it. तो डाइवर्सिटी जैसे जैसे हमारे घर के एरिया से, हमारे रेंज से हम दूर जाते हैं, हमें डिफरेंट टाइप की डाइवर्सिटी नजर आती है। मैंने कहा बेटा इंडिया से बाहर चले जाओ, तो तुम बोलोगे मैम हम जहाँ गए थे वहां पे कैंगरूज थे, हमारे इंडिया में तो नहीं देखे हमने, इजंट it. तो थिंग्स will be changing, जैसे जैसे हम बहुत दूर जाते जाएंगे डाइवर्सिटी भी डिफरेंट डिफरेंट हमें देखने को नजर आती जाएगी। क्या ये बात समझ में आई है? ठीक है। <clears throat> अब मैंने कहा यार ये डाइवर्सिटी जो है तुमको मैं जिसके बारे में बता रही हूँ बच्चों, इसका नामकरण करो यार थोड़ा सा, तुम क्या नाम दोगे? तो तुम बोलोगे मैम नाम दे देंगे कुछ भी, काऊ को काऊ बोलेंगे, डॉग को डॉग बोलेंगे, ठीक है, ऐसे कर रहे हैं हम, जनरल बात है, ठीक है। अब क्या होता है कि कई सारे ऑर्गेनिजम्स के नाम एरिया वाइज डिफर करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप सभी लोगों ने ये फ्रूट खाया है, इस फ्रूट का क्या नाम है? इस फ्रूट को हम लोग बोलते हैं आंवला। तो कुछ लोग बोलेंगे नहीं मैम हमारे यहाँ तो इसको बोलते हैं आंवला, कुछ बोलेंगे हमारे यहाँ इसको सिर्फ आंवला बोलते हैं, ये एन और एम नहीं आता। कुछ लोग बोलेंगे हमारे यहाँ इसको बोलते हैं अमलकी। क्या क्या बोल रहे हो उसको आप लोग? कुछ लोग इसको बोलते हैं कि हम तो इसका इंग्लिश नाम जानते हैं इंडियन गूसबेरी। मैंने जाके फॉरेन कंट्री में किसी को बोला आपके पास में आंवला है क्या? So they will be like looking at me what, because उन्हें नहीं मालूम कि हम क्या बोल रहे हैं। तो ऐसा कुछ नाम होना चाहिए कि ऑर्गेनिजम्स का जो कि मैं किसी भी जगह पर चले जाऊं इस वर्ल्ड में, मैं अगर वो नाम बोलूं तो वो उसको इजिली समझ पाए कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ, इजंट it. तो नाम हमेशा ऐसा होना चाहिए जो कि सब समझ पाए, है ना। तुम लोगों के घर पे तुम्हारे नाम पिंकू, गोलू और बुलबुल, है ना, और बहुत सारे रख देते हैं फैमिली वाले, ठीक है। सो ऐसे नाम तुम अगर स्कूल में तुमको कोई ऐसे नाम से बोलेगा तो तुम शायद से रिप्लाई भी नहीं करो, because वो नाम तुम्हारे घर पे लोकली जानता है तुम उसको। तुमको स्कूल में कोई बोलेगा तो तुम शायद ऑफेंड भी हो जाओ कि मेरे को इस नाम से क्यों बोल रहे हैं यहाँ पे, इजंट it. तो तुम्हारा एक नाम ऐसा है जो कि परमानेंट हर जगह पर चलता है। वैसे ही हर एक ऑर्गेनिज्म का नाम होना चाहिए एक परमानेंट जो कि हर जगह पर चले, एवरीवेयर इन this world, जहां भी चले जाए हम वो नाम होना चाहिए। तो नॉमेनक्लेचर हम जब पढ़ते हैं तो हम इसका एक नाम देंगे बच्चों, वो नाम मैं यहाँ लिख रही हूँ, this is systemic name basically we can say, या बॉटनिकल नेम, क्योंकि एक प्लांट है एम्ब्लिका ऑफिसिनालिस। मैंने कहीं भी जाके जापान में, यूरोप में, अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, किधर भी जाके बोला Emblica officinalis, they will be able to understand I am talking about amla right now. Getting my point everyone? So this is how we need to nomenclate the organisms. हम इनका नामकरण कुछ इस तरीके से करना पड़ता है that everywhere, anywhere we go, we are able to understand what is this name of this organism. <clears throat> Okay, now मैं हर एक ऑर्गेनिज्म के साथ में कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को लिंक कर पाती हूँ, आप लोग भी कर पाते हो। कैसे? तो मैंने अगर पूछा बच्चों मुझे एक ऑर्गेनिज्म बताओ जिस ऑर्गेनिज्म के पास में दो फिन्स प्रेजेंट है, आगे दो फिन्स प्रेजेंट है, पीछे पीछे एक टेल पे भी फिन प्रेजेंट है, आगे से लेके पीछे तक की बॉडी ऐसी है स्ट्रीम लाइन टाइप की, ये पानी में पाया जाता है, जनरली एक्वेटिक है और यहाँ से वहां तैर भी सकता है। तो आप फटाफट से बोलोगे मैम ये आप फिश की बात कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता था कि जो कैरेक्टरिस्टिक्स मैं बोल रही हूँ ये कैरेक्टरिस्टिक्स किसी बर्ड के नहीं है, ये फिश के हैं, इजंट it? वैसे ही मैंने आपसे पूछा बच्चों मुझे कैसा ऑर्गेनिज्म बताओ जिसका कलर ब्राउन होता है, जिसके पास में सिक्स अपेंडेजेस होते हैं, दो एंटीना होते हैं, उसको जनरली हम रात में देख पाते हैं और ये अक्सर ही एक पेस्ट होता है, हाउस होल्ड पेस्ट होता है, ठीक है, <clears throat> जो कि डेंजरस भी माना जाता है। इसको किल करने के लिए अक्सर ही हम लोग मॉर्टिन का इस्तेमाल करते हैं। So now you are able to relate to the things, characteristics ma'am क्या क्या बोल रही है। अच्छा, इसके पास में काइटन की कवरिंग होती है, तो आप इमीडिएटली बोलेंगे मैम कॉकरोच की बात कर रही है। And how are you able to say that? Because you are able to relate the characteristics with a particular given organism. This is how. So this is the diagram of this organism which is cockroach. तो कॉकरोच को आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी हो गया। Identification can be done on a given set of characteristics. ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे हम किसी ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। <clears throat> Okay, so this is all about the, we can say, nomenclature and identification. Two terms अभी तक हमने देखी हैं, हम इसको NCERT से भी रीड करेंगे डेफिनेटली, पर पहले हम बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर के बारे में समझते हैं जो कि कैरोलस लिनेयस ने दिया था।
So he is a person who gave binomial nomenclature, which is a naming system which will be validated throughout the world. पूरे दुनिया में यही नेमिंग सिस्टम के हिसाब से ऑर्गेनिजम्स का नामकरण होता है, जो कि पूरे वर्ल्ड में जाना जा सकता है सेम नाम से। किसने दिया था वो naming system? Given by him, known as Carolus Linnaeus. इनका नाम क्या है? Carolus Linnaeus. इस पॉइंट पे नीट में कई बार क्वेश्चन आता है, Who is a scientist who gave the binomial nomenclature system for the first time? He is none other than the Carolus Linnaeus. <clears throat> ठीक है, इन्होंने क्या नॉमेनक्लेचर सिस्टम दिया हम इसके बारे में समझते हैं। अच्छा ये देखो, सो अब यहाँ से देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है? ये आपको दिख रहा है मैंगो, है ना? <clears throat> ये आपको क्या दिख रहा है? मैंगो दिख रहा है। ओके, सो मैंगो का नाम क्या होता है? मैंगो का नाम होता है मैंगीफेरा इंडिका। अब देखना बच्चों मैं क्या लिख रही हूँ यहाँ पर, ठीक है, मैंगीफेरा इंडिका ये इसका नाम है। ये कैसा नाम है? ये इसका साइंटिफिक नेम है, साइंटिफिक नेम है। ये इसका कैसा नाम है? ये इसका साइंटिफिक नेम है। Okay, just a second. So scientific name. अब क्योंकि एक प्लांट है तो प्लांट का हम बॉटनिकल नेम भी बोल सकते हैं। अगर ये एनिमल के बारे में बात कर रही होती मैं किसी, तो मैं जूलॉजिकल नेम भी बोल सकती हूँ। ये बॉटनिकल और जूलॉजिकल नेम्स रखने के लिए स्पेसिफिक कमिटीज बनी हुई हैं। उन कमिटीज के नाम अपन यहाँ लिख देते हैं आई यू सी एन, ठीक है, I U C N, okay, I U C N, I C B N और आई सी जेड एन, दो चीजें होती हैं। आई सी बी एन क्या है? देखिए अभी अपन आई सी बी एन की बात करते हैं, international code for botanical nomenclature, botanical nomenclature, ठीक है बच्चों। और अगर मैं बात कर रही होती, अगर ये कोई एनिमल होता तो इसके लिए कौन सी कमेटी डेजिग्नेट होती है? I C Z N, international code for और ऑफ, सॉरी इसमें ऑफ आता है, जूलॉजिकल नॉमेनक्लेचर।
ऐसा। तो ये दो डिफरेंट कमिटीज हैं जो कि प्लांट्स और एनिमल्स के नेमिंग के साथ में एसोसिएशन रखती हैं। ऐसे अलग अलग टाइप की कमिटीज बनती हैं, जैसे कि बैक्टीरिया की नेमिंग के लिए अलग कमेटी बनी हुई होती है, ठीक है। तो हम लोग बोलते हैं जनरली हम जो वेजिटेबल क्रॉप्स उगाते हैं उसके नामकरण के लिए अलग कमेटी बनी हुई होती है। अलग अलग सब कमिटीज भी इसमें प्रेजेंट हो सकती हैं, लेकिन ये दोनों जनरल हमारे पास में फुल फॉर्म्स आते हैं। आई सी जेड एन क्या होता है, आई सी बी एन क्या होता है, ये दोनों आपको पता होने चाहिए कौन सी कमिटीज हैं। अब यहाँ देखिए, ये मैंगो है, इसका बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर के हिसाब से नाम है मैंगीफेरा इंडिका। मैंगीफेरा इंडिका जब मैंने लिखा तो आप क्या देख पा रहे हैं, मैंने क्या क्या यहाँ पर अलग किया, मैंने क्या क्या यहाँ पर डिफरेंट रखा है। देखो बताओ, मैंने ये डिफरेंट रखा है कि यहाँ पर तो पहली बात तो मैंने एम लिखा है, ये है जीनस, मैंगीफेरा मतलब जीनस और इंडिका मतलब स्पीशीज, या फिर इसी को हम बोलते हैं स्पेसिफिक एपिथेट, स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक है बच्चों। तो जब ऑर्गेनिजम्स का नामकरण करते हैं तो दो वर्ड का नाम होता है, जीनस एंड स्पीशीज, ठीक है। जीनस जो है, इसमें जब भी अपन जीनस का नाम लिखते हैं तो सबसे पहला लेटर जो है जीनस का वो कैपिटल में आता है, और स्पीशीज का जब भी अपन नाम लिखते हैं तो सबसे पहला लेटर स्पीशीज का स्मॉल लेटर्स में आता है। So this is genus, this is species, first letter capital in genus and first letter small in species. इतना समझ में आया? ठीक है, तो ये दो बातें समझ में आई। उसके अलावा और क्या दिख रहा है आपको? क्या मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि इन दोनों को मैंने जोड़ के लाइन कर दिया है? नहीं, मैं ऐसा बोलूँगी they are separately lined by me. मैंने मैंगीफेरा को अलग से लाइन किया, मैंने इंडिका को अलग से लाइन किया, मैंने इनको जोड़ के एक ही लाइन नहीं बनाई है। तो Mangifera and indica will be separately lined. अब तो मैंने तो इसको लिखा है राइट now, तो मैंने क्या किया, लिखने के बाद में इन दोनों को अंडरलाइन कर दिया। मान लो कि मैं टाइप कर रही होती तो कंप्यूटर के ऊपर, तब मैं अंडरलाइन करूँगी क्या? नहीं। तो हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन आता है इटैलिक्स करने का। तो एक फॉन्ट सीधे चल रहा है लेकिन उसको थोड़ा सा टेढ़ा करके लिखना चालू कर दें तो इटैलिक्स होता है वो। तो इटैलिसाइज करके भी लिख सकते हैं इसको। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने इसी आई सी बी एन को लिखा होता ना तो मैं ऐसे लिख देती, ये इटैलिक्स, ठीक है, थोड़ा सा और बेहतर हो सकता है इटैलिक्स, मैंने और अच्छा नहीं लिखा। तो इटैलिक्स का मतलब आप समझ गए शायद से कि इटैलिसाइज कर देंगे फॉन्ट को। अगर हम इसको प्रिंट कर रहे होंगे तो हम इटैलिसाइज करेंगे, अगर हम इसको नोट डाउन कर रहे हैं तो हम इसको लिखेंगे तो अंडरलाइन करेंगे, ठीक है, सेपरेटली। समझ आया? <clears throat> Okay, so this is some of the basic rules. हम इसके नॉमेनक्लेचर के रूल्स को वन बाय वन अब पढ़ते हैं। सो हमारे पास में रूल्स कहाँ गए? Okay, let's see these rules once. Just second guys, हम इसके NCERT पे जाएँगे।
इसके एनसीईआरटी रीडिंग करेंगे पहले, तो उसके आगे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सो ये देखिए, ये हमारे नॉमेनक्लेचर के रूल्स को हम स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। सो नॉमेनक्लेचर के रूल्स में आपको मैंने क्या क्या दिखाया, देखिए क्या मैंने आपको दिखाया कि बच्चों बायोलॉजिकल नॉमेनक्लेचर में names are generally in Latin. Latin मतलब कि मैं उसको हिंदी में नहीं लिख रही हूँ, मैं उसको इंग्लिश में नहीं लिख रही हूँ, बल्कि वो लैटिन टर्म है। लैटिन का मतलब क्या है, एक ऐसी लैंग्वेज जो कि अब बोली नहीं जाती। सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ इसका, कोई लड़ेगा नहीं। हम इंग्लिश बोलते हैं तो इंग्लिश में रख दो, कोई बोलेगा हम हिंदी बोलते हैं हिंदी में रख दो, कोई बोलेगा हम इसमें बोलते हैं इसमें रख दो, जापानीज में रख दो, चाइनीज में रख दो। ऐसा नहीं करना चाहते हम। हम चाहते हैं जो लैंग्वेज अब अनस्पोकन है, जो कोई भी वर्ल्ड में नहीं बोलता, पहले एग्जिस्ट करती थी लैटिन लैंग्वेज, उसमें इनके नाम रखे गए। उससे क्या फायदा होगा कि इसके नाम के बिगड़ने के चांसेस कम हो जाएँगे, ठीक है। कि ब्रिटिश लोग अलग से बोल रहे हैं, इंग्लिश अमेरिकन वाले एक्सेंट में अलग बोल रहे हैं, हिंदी वाले अलग बोल रहे हैं, बिगड़ेगा नहीं नाम, जो नाम है वही रहेगा, ठीक है। सो लैटिन क्या है लैंग्वेज इसकी, लैटिन में है ये सारे के सारे नाम। उसको हम कैसे लिखते हैं, इटैलिक्स में लिखते हैं। कब, जब हम उसको प्रिंट कर रहे हैं तब, हाथ से लिखेंगे तब उसको सेपरेटली अंडरलाइन करेंगे। They are Latinized और derived from Latin irrespective of their origin. इसका मतलब क्या है, अमेरिका में कोई नया पौधा मिला तो भी लैटिन नाम होगा, इंडिया में कोई नया एनिमल मिला तो भी उसका नाम लैटिन में ही लिखा जाएगा, ठीक है। Then the first word in the biological name represents the genus, second is called as species या स्पेसिफिक एपिथेट। स्पीशीज बोल सकते हैं या फिर specific epithet. Both the words in the biological name when hand written, जब उसको हाथ से लिखते हैं, आर सेपरेटली अंडरलाइंड। अगर प्रिंट करते हैं तो इटैलिक्स में प्रिंट करते हैं ताकि उनका लैटिन ओरिजिन है ये मालूम पड़ सके। लैटिन लैंग्वेज में लिखे हैं इसलिए हम उसको अंडरलाइन करेंगे, या तो प्रिंट करेंगे तब इटैलिक्स फॉन्ट में प्रिंट करेंगे। The first word denoting the genus starts with a capital letter. Genus को सबसे पहले शुरू करते हैं कैपिटल लेटर से शुरू करते हैं, एंड स्पेसिफिक एपिथेट जो है वो स्मॉल लेटर में ही रहता है, छोटे लेटर में उसको लिखते हैं, ठीक है। स्पेसिफिक एपिथेट की बिगिनिंग लेटर को। एग्जाम्पल is Mangifera indica. अब यहाँ देखो, <clears throat> ये मैं अंडरलाइन क्यों नहीं करूँगी, क्योंकि ये ऑलरेडी लैटिन वर्ड है लेकिन इटैलिक्स फॉन्ट में लिखा हुआ है। अगर ये मैंने खुद हाथ से लिखा हुआ होता तो मैं इसको इटैलिक्स में नहीं लिख पा रही होती और इस कारण से मैं उसको सेपरेटली अंडरलाइन कर देती। This is simple, ठीक है। तो रूल्स फॉर बायोलॉजिकल नॉमेनक्लेचर, क्या क्या रूल्स हमने देखे। सबसे पहले तो लैटिन में होगा नेम, दूसरी बात इररिस्पेक्टिव ऑफ द ओरिजिन, ठीक है, कहीं का भी प्लांट हो या एनिमल हो या ऑर्गेनिज्म हो, लैटिन में उसका नामकरण किया जाएगा, ठीक है। दूसरी बात, दो वर्ड्स का नाम होगा जीनस स्पीशीज। जब हम उसको लिखेंगे तो हम उसको सेपरेटली अंडरलाइन करेंगे, जब हम उसको प्रिंट करेंगे तो हम इटैलिक्स में प्रिंट करवाएँगे। देन हम उसको, अ, जीनस जो है उसके फर्स्ट लेटर को हमेशा कैपिटल में लिखेंगे और स्पीशीज जो है उसके फर्स्ट लेटर को हमेशा हम लोग स्मॉल कैप्स में लिखेंगे, ठीक है। ये हुए rules of biological nomenclature. Okay, so this is done. अच्छा, <clears throat> अब फिर से हम उस पर आ जाते हैं जहां पर हम ऑलरेडी थे। लुक एट दिस गाइस, यहाँ पर हम लोग थे, ठीक है। So this is how the rules of nomenclature will be. कई बार ऐसा होता है बच्चों कि प्लांट के नेम के साथ में, एनिमल के नेम के साथ में उसके डिस्कवरर का भी नाम लिख दिया जाता है पीछे, जैसे कि मैंगीफेरा इंडिका लिन, क्योंकि लिनेयस ने ढूंढा था, ठीक है। तो ये जो है आप लिखें तो भी चलेगा, नहीं लिखें तो भी चलेगा। Mangifera indica itself will be representing the complete systemic name of this organism और प्लांट राइट नाउ, ठीक है। तो अब जितना भी हमने पढ़ा है उसको एक बार क्विकली NCERT से रीड करेंगे शुरू से। अभी तो हमने सिर्फ नॉमेनक्लेचर वाले पोर्शन को देख लिया डायरेक्टली, है ना। अब हम यहाँ से देखते हैं diversity in the living world में क्या क्या पॉइंट्स हमें हाईलाइट करने हैं जो कि NCERT के इंपॉर्टेंट वर्ड्स, इंपॉर्टेंट लाइंस है, ठीक है। So this we are here on to and we will be highlighting the most important lines of the NCERT. So हम जब आसपास में देखते हैं तो हमें बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स नजर आते हैं। देन कई सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को तो हम देख भी नहीं पाते नेकेड आईज से, ठीक है, क्योंकि वो इतने ज्यादा माइन्यूट एंड टाइनी स्ट्रक्चर्स होते हैं that they are not visible. फिर हमारे सामने लिखा है दैट जैसे जैसे आप दूर जाते आएंगे अपने अपने घर से, वैसे वैसे आपको wide range of living organisms देखने को मिलेंगे। अगर आप किसी डेंस फॉरेस्ट में चले आएंगे तो आपको ऐसे ऐसे स्पीशीज देखने मिलेंगे जो आपने आज तक कभी भी नहीं देखे हैं, ठीक है। फिर हमारे पास में आता है जितने भी हम ऑर्गेनिजम्स देखते हैं, जैसे कि मैंगो देख लिया मैंने तो मैंगो एक स्पीशीज है, रोज देखा रोज एक स्पीशीज है, लायन एक स्पीशीज है, काउ एक स्पीशीज है, डॉग एक स्पीशीज है, ठीक है। ऐसे कितने स्पीशीज हमारे सामने अभी प्रेजेंट है? 1.7 से 1.8 मिलियन स्पीशीज हैं। इसको हम कलेक्टिवली क्या बोलते हैं? बायोडाइवर्सिटी या number and types of organisms present on the earth. Biodiversity की डेफिनेशन को हाईलाइट कर लेना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, then as stated earlier, there are millions of plants and animals in the world. We know the plants and animals in our own area by local names. These local names would vary from place to place within a country. ये हमने देखा है ना कि कई लोग आंवला बोलते हैं, कई लोग अमलकी, कई लोग आंवला, कई लोग आंवला। <clears throat> ओके, ठीक है, तो ये अलग अलग हो सकते हैं नाम, इसलिए जब भी हम किसी जगह पर जाएं तो हमें उसके लिए एक प्रॉपर नेमिंग सिस्टम चाहिए होता है। उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? नॉमेनक्लेचर बोलते हैं। ये नॉमेनक्लेचर की डेफिनेशन भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या है इसका? There is a need to standardize the name of living organisms such that a particular organism is known by the same name all over the world. This process is called as nomenclature. ठीक है, obviously nomenclature or naming is only possible when the organism is described correctly. मैं नाम कब दूंगी? जब मैं उसका करेक्ट डिस्क्रिप्शन दे पा रही हूँ, मतलब कि मुझे उसका आइडेंटिफिकेशन करना पड़ेगा पहले, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन <clears throat> मतलब whenever we are going through any organism, we are able to identify that organisms only with a given set of characteristics, तभी हम उसका नामकरण कर पाएंगे। ओके, Now in order to facilitate the study, number in number of scientists have established procedures to assign a scientific name to each of the organisms. This is acceptable to biologists all over the world. For plants, scientific names are based on agreed principles and criteria which are provided in the International Code for Botanical Nomenclature ICBN and International Code for Zoological Nomenclature ICZN. बच्चों पता नहीं क्यों मैंने वहां पर IUCN लिखा है, वो कुछ और होता है, मुझे वो एंजाइम्स से रिलेटेड लगता है शायद से। सो उस I C IUCN को अपन वहां से फटाफट मिटा देते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन नहीं रहे उसके अंदर, ठीक है। सो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर हम लोग पढ़ रहे थे जब मैंगीफेरा वाला, यहाँ पर मैंने गलती से IUCN भी लिख दिया था। सो IUCN नहीं है ये, it will be only, we are talking here right now only about ICZN and I, ICBN. IUCN International Union करके कुछ था जो कि एग्जैक्टली मुझे क्लिक ही नहीं हो रहा है कि वो कहाँ पर आता था, शायद से एंजाइम्स में आता था। <clears throat> ओके, सो एनीवेज, तो हमारे यहाँ तक का पोर्शन कवर अप हुआ, आइडेंटिफिकेशन ICZN and ICBN तक का, NCERT रीडिंग भी इसके साथ साथ में हो गया है, ठीक है। Description of any organism should enable the people in any part of the world to arrive at the same name. सब जगह पर जहां भी मैं बोल दूं उसको सेम नेम से लोग जानने चाहिए, ठीक है। नाउ हमने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के जो रूल्स देखे हैं उसको एक बार क्विकली देखते हैं। Biologist follow universally accepted principles to provide scientific names to known organisms. Each name has two components, एक जीनस है जेनेरिक नेम, एक स्पीशीज है स्पेसिफिक एपिथेट, ठीक है। फिर this system of providing a name with two components is called as binomial nomenclature. इसी को हम बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर बोलते हैं, generic name and specific epithet. The naming system was given by Carolus Linnaeus, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। इसमें दो वर्ड का फॉर्मेट होता है और एग्जाम्पल है मैंगो का, मैंगो में हमने नाम दिया मैंगीफेरा इंडिका, ठीक है बच्चों। इसके रूल्स तो हमने ऑलरेडी देख ही लिए हैं कि रूल्स क्या क्या होते हैं इसके, जो भी कॉमन रूल्स हैं which we have already seen, these were the rules, right. अब अगले पॉइंट पे आते हैं। <clears throat> नेक्स्ट देखो यार, ये चैप्टर जो है ना ये बहुत टफ चैप्टर नहीं है, बहुत सिंपल चैप्टर है। कई सारी चीजें इसमें हमारे सामने आती हैं नई नई याद करने वाली, ठीक है। सो क्लासिफिकेशन भी हमने देख लिया है ऑलरेडी कि क्या होता है। सो हमने कोड्स जो है हमारे पास में I C B N, I C Z N, वो देखिए उसके हिसाब से क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है। अगर मैं आपसे ये बोलती हूँ कि नामकरण कर दिया है उसके बाद ही क्या मैं इसको आइडेंटिफाई करने के बाद ही किसी कैटेगरी में प्लेस कर सकती हूँ, तो यस। जैसे कि मैंने कहा ये ऑर्गेनिज्म कॉकरोच है, तो कॉकरोच को कहाँ पर प्लेस करूं मैं?
किंगडम एनिमेलिया में। और भी कहाँ पर प्लेस करूंगी मैं उसको? मैं उसको प्लेस करूंगी फाइलम आर्थ्रोपोडा में। और कहाँ रखूंगी मैं उसे? उसे रखूंगी क्लास इंसेक्टा के अंदर। तो बेसिकली क्या हो रहा है, उसको हम कहाँ पर प्लेस करेंगे, how will we classifying that organisms, वो हमें तभी मालूम पड़ेगा जब हम उसका आइडेंटिफिकेशन करेक्टली कर लेने वाले हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट, अब मैं तुमको कुछ बातें बताती हूँ। तुमने, तुम्हें मैंने कहा बच्चों डॉग इमेजिन करो, तो तुम्हारे दिमाग में आंख बंद करके डॉग्स इमेजिन करो। तुम्हें अलग अलग टाइप के डॉग्स इमेजिन हो सकते हैं। हो सकता है तुम्हें लैब्राडोर इमेजिन हो रहा हो, कोई स्ट्रीट डॉग इमेजिन हो रहा हो, ठीक है। हो सकता है कि तुम्हें you know <clears throat> imagine हो रहा है एक पग, हो सकता है कि तुम्हें इमेजिन हो रहा है एक डालमेशियन। बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डॉग्स आप इमेजिन कर पा रहे हो। तो क्या डॉग भी एक कैटेगरी है? क्या डॉग भी एक कैटेगरी है? यस, डॉग भी एक कैटेगरी है। डॉग एक कैटेगरी है, तो हम डॉग को क्या बोलेंगे? हम डॉग को बोलेंगे that dog is a taxa. Taxa मतलब कि कैटेगरी, टेक्सा है ये, मतलब क्या है ये भी एक कैटेगरी है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं, ये देखो ऐसे ऐसे डॉग्स इमेजिन कर लिए होंगे तुम लोगों ने, बहुत सारे टाइप के कर लिए होंगे, कितने क्यूट लग रहे हैं ये सारे, इजंट it? ठीक है, अब इसके बाद देखो ये, ये बड़ा क्यूट नहीं लग रहा है, मुझे डर लग रहा है इसको देख के। So these are the dogs which we can imagine, like we are able to imagine so many different different types of dogs, right? Is it understood guys? Yes और नो? अब मैं तुमसे कहा बच्चों मैमल्स इमेजिन करो, तो तुम बोलोगे मैमल्स, मैमल्स में मैम काउ भी आता है, ह्यूमन भी आ जाते हैं, गोट, है ना। इमेजिनेशन में बहुत सारे lion, cat, elephant, bat, mammals हैं ये सब। तो मैमल्स में सर्टेन सेट ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स के मैमल इमेजिन कर पा रहे हैं। आप में से किसी ने भी मैमल बोलने पे क्रो इमेजिन नहीं किया होगा, पिजन इमेजिन नहीं किया होगा, है ना, क्योंकि आप मैमल्स ही इमेजिन करो because you know mammals कैसे दिखते हैं। आप ये सब इमेजिन करेंगे क्योंकि मैमल्स के सर्टेन सेट ऑफ कैरेक्टर होते हैं कि मैमल्स के पास बॉडी हेयर होंगे, वो अपने यंग वन को फीड कर सकते हैं मिल्क। मैमल्स के पास में तीन हड्डियां होती हैं कान में, हालांकि हम इमेजिन नहीं कर पाते because ये बहुत इंटरनल बात हो गई। मैमल्स वार्म ब्लडेड होते हैं, मैमल्स जो है टेट्रापोडा के अंदर ही आते हैं, तो इनके पास भी चार अपेंडेजेस होते हैं। तो ये मैमल्स के बारे में हमने बहुत सारे बेसिक कैरेक्टर सोच के मैमल इमेजिन कर लिया। अब मैंने कहा बच्चों वीट इमेजिन करो, तो तुम बोलोगे गेहूं, तो एक टाइप इमेजिन हो गया, गेहूं कैसे दिखता है, वीट कैसे दिखता है। फिर वीट में भी क्या आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वीट इमेजिन हो सकते हैं, जैसे कि गुड क्वालिटी वीट हो गया, शरबती गेहूं हो गया, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वीट की क्वालिटीज भी बहुत सारे टाइप की होती है। तो आपको वीट भी एक कैटेगरी है। तो मैंने ये बोला बच्चों कि मैमल्स भी एक कैटेगरी है, वीट भी एक कैटेगरी है, डॉग भी एक कैटेगरी है, प्लांट एक कैटेगरी है, राइस एक कैटेगरी है, एनिमल्स एक कैटेगरी है, सब इंडिविजुअल लेवल पर एक एक कैटेगरीज हैं। तो इन सबको मैं क्या बोलने वाली हूँ, इन सबको मैं बोल सकती हूँ ये सब क्या है, all of them are taxa.
टेक्सा मतलब category. Dog is a category, cat एक कैटेगरी। कैट में स्मॉल कैट्स तो हमारे को हाउस होल्ड कैट्स दिख जाएँगे। भाई मैंने कहा बड़ी कैट्स तो क्या दिखना चाहिए फिर? लायन दिखना चाहिए, क्योंकि वो भी कैट है, ठीक है। So this is how we are able to understand. ये सब डिफरेंट डिफरेंट टैक्सा हैं, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज हैं, ठीक है। तो कैटेगरीज अगर हमें समझ में आई है तो हम टैक्सोनॉमी वर्ड के ऊपर जाते हैं, ओके। सो अभी तक जो हमने पढ़ा नॉमेनक्लेचर, आइडेंटिफिकेशन, इन सबको हम यहाँ पर अब लिंक करने वाले हैं, okay. So based on the characteristics all the living organisms can be classified into different taxa. अलग अलग टैक्सा में हम उनको कैटेगराइज कर सकते हैं। Wheat is also one taxa, dog is also one taxa, animal itself is also one taxa, plant itself is also one taxa. This process of classification is called as taxonomy. That means whenever we are actually categorizing some organisms into one different category, we are calling as taxonomy. It is the study of identification of the organisms, classification of the organisms and nomenclature of the organisms. Identify करेंगे, क्लासिफाई करेंगे, उसको नॉमेनक्लेट करेंगे, ये होता है टैक्सोनॉमी के अंदर, ठीक है। तो क्या स्टेप्स रहने वाली है इसके अंदर? सबसे पहले रहेगा कैरेक्टराइजेशन। कैरेक्टर्स क्या क्या है, ये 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 कैरेक्टर्स हैं, तो आइडेंटिफाई किया, अच्छा ये तो ये है, क्लासीफाई करो, ये क्या है, ये आर्थ्रोपोडा है, ये मॉलस्का है, ये प्लांट है, ये क्या है, और उसका फिर नाम देंगे, ठीक है। आई बात समझ में? सबसे पहले क्या आता है, कैरेक्टराइजेशन आता है। हमेशा first will be characterization, then it will be coming identification, ठीक है, फिर it will be coming classification and the last thing will be coming nomenclature. ये स्टेप बाय स्टेप, इस पे भी नीट में क्वेश्चन बनता है, एरो बना के देते हैं, इसके बाद कौन, इसके बाद कौन, इसके बाद कौन, ठीक है। आपसे पूछ लेंगे, पहले ऐसे दे दिया nomenclature, arrow, identification, characterization, classification, तो रॉन्ग हो गया। Identification, classification, characterization, nomenclature, wrong हो गया। कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर सही है। तो ये एरोज के ऊपर भी क्वेश्चन आते हैं कि किसके बाद क्या, ठीक है। तो चार चीजें याद रखनी है, सी आई सी एन, ठीक है, characterization, identification, classification, nomenclature, this is the correct sequence, okay. Now I said characterization, classification, identification, nomenclature, these are the terms which we have already seen right now, ठीक है। Characterization, identification, classification, nomenclature, these are the terms which we have seen right now. But if I say how is butterfly related to the cockroach, तो मैं कैसे रिलेट कर पाऊंगी इस चीज को? तब मैं बोलूंगी कि there must be some similarities. हम लोग बटरफ्लाई को भी और कॉकरोच को भी सेम इंसेक्टा में रख देते हैं, there must be some common characteristics in them, ठीक है। मैं ऐसा बोल सकती हूँ क्या कि ह्यूमन और काउ साथ में मैमेलिया में है, there must be some common characteristics. तो हम ये जानना भी चाहते हैं कई बार कि कौन किससे कैसे रिलेटेड है इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। How are the different organisms related evolutionarily, जब भी हम एवोल्यूशन को बीच में ले आते हैं तब ये बन जाता है systematics. So whenever we are studying taxonomy along with the evolutionary relation between the different taxonomic categories, it will be called as systematics. समझ आई बात? तो systematics क्या हुआ? When we link the different categories, taxonomic categories with respect to the evolutionary mechanisms and evolutionary relation between them, it will be called as systematics. समझ आया सभी को? तो अगर ये समझ में आया है बच्चों, तो अब हम लोग क्विकली NCERT के थ्योरी को देखेंगे जो कि इससे रिलेशन रख रही है, ठीक है। इसी के पहले आप लोग ये किताब देख लीजिए। This is the book which was written by Carolus Linnaeus himself, ठीक है। This book is named as Systema Naturae, ठीक है। It's not chole bhature, it is Systema Naturae. Systema Naturae is written by the Carolus Linnaeus who gave the binomial nomenclature system, ठीक है। तो इतना इतना अगर सबको समझ में आ गया है अच्छे तरीके से बच्चों, तो एक बार ही आप लोग मेरे साथ में NCERT पे वापस से आ जाइए। यहां से हम देखेंगे फ्रॉम here, okay, यहां से देखते हैं। <clears throat> चलिए, name of the author appears after the specific epithet, ये तो हो गया था ना, ये नहीं करना है हमें। कैरोलस लिनियस वाला पूरा हमारे सामने हो गया था। लिन भी लिखते हैं जैसे कई बार ये लिन लिखते हैं, वो वाली बात मैंने आपको समझा रही है बच्चों, ध्यान करो। Since it is nearly impossible to study all the living organisms, it is necessary to devise some means to make this possible. This is possible by classification. Classification क्या होता है? Classification is the process by which anything is grouped into convenient categories based on some easily observable characteristics. ठीक है? For example, we easily recognize groups like plants or animals or dogs or cats or insects. The moment we use any of these terms, we associate certain characteristics with the organisms in that group. ठीक है, हम कुछ certain characters को associate करते हैं उस organism के साथ में। What image do you see when you think of a dog? मैंने आपको बताया, obviously each one of us will be seeing dogs obviously and not cats. ठीक है, now if we were to think about the Alsatians, Alsatian dog आपको मैं जो दिखाया था बच्चों, ठीक है, वो जो बड़ा सा दिख रहा था, तो हम उसको ही इमेजिन करेंगे। फिर मैंने कहा पग, तो आप पग इमेजिन करोगे, ठीक है, आप अलग अलग डॉग्स इमेजिन करोगे, मैं जैसे जैसे उनका नाम बोलूंगी specifically. <clears throat> Similarly, suppose we were to say mammals, you would of course think of animals with external ears and body hair. Likewise, in the plants, मैं अगर wheat की बात कर रही हूँ, तो the picture of wheat will be there and not of rice. Dogs, mammals, cats, rice, ये सब क्या है? ये सब के सब टैक्सा हैं, ठीक है। तो टैक्सा का मतलब होता है कैटेगरी। ये वाली बात मैंने आप लोगों को समझा दी है, इसके NCERT पोर्शन भी आपको क्लियर हो जाना चाहिए।
Now taxa हमें अगर समझ में आ गया है तो क्या बोलेंगे? Based on the characteristics all living organisms can be classified into different taxa. This process is called as taxonomy. ठीक है, और टेक्सोनॉमी के लिए हम क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स लेते हैं? हम लेते हैं एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स, हम लेते हैं इंटरनल स्ट्रक्चर्स, हम लेते हैं structure of the cell, development process, ecological information of the organisms. ये सब चीजों को लेकर हम टेक्सोनॉमिकल कैटेगरी बनाते हैं, सबकी अलग-अलग बनती है। ठीक है, hence characterization, identification, classification, nomenclature are the processes which are basic to the taxonomy. ठीक है, so taxonomy is not something new, हम अभी नहीं करना चालू हुए, इनफैक्ट जमानों पहले भी हम ये करते थे। जैसे कि ह्यूमन के लिए यूजफुल डेयरी एनिमल्स हैं तो हमने उनको कैटल्स बोल दिया। ठीक है, फिर ह्यूमन के लिए यूजफुल पोल्ट्री एनिमल्स हैं तो पाउल्ट्री बोल दिया, इसमें कि बर्ड्स आ जाते हैं, हेन्स आ जाते हैं, है ना, जो कि एग लेइंग है, मीट जिनका खाया जाता है वो बर्ड्स भी आ जाते हैं। सो स्पोर्ट्स एनिमल हो गए तो हॉर्सेस आ जाएंगे, जो वेट उठा सके बुल्स आ जाएंगे, ऑक्स आ जाएंगे, isn't it? So this is how we categorize. शुरुआत से सीरियल क्रॉप्स तो हम बोलेंगे राइस हो गया, मेज हो गया, वीट हो गया, सीरियल क्रॉप्स। पल्सेस तो हम बोलेंगे कि दालें हो गई सारे। <clears throat> तो कैटेगराइजेशन हम आज से नहीं सालों से करते आ रहे हैं, और वो कैसा कैटेगराइजेशन है हमारे बेसिस, हमारे नीड्स के ऊपर कैटेगराइजेशन वो बेस था। ठीक है, समझे क्या? सो, ये सारी बातें अगर आप लोगों को समझ में आ रही हैं, आप लोग लिंक बिठा पा रहे हैं, तो हम लोग अभी living world के अंदर काफी कुछ समझ गए हैं बच्चों। अभी ये चैप्टर जो है ना, it is like a very small chapter but it is actually full of so much of theory in it. बहुत सारा थियोरेटिकल पोर्शन है इसमें, तो वो सारा थियोरेटिकल पोर्शन करते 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 एनसीईआरटी रीड करते करते ये चैप्टर बड़ा लगने लग जाता है, पर है इसमें कुछ भी नहीं। देखा जाए तो टेक्सोनॉमी और सिस्टमैटिक्स और कुछ कुछ टर्म्स ही हमारे लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, बाकी तो पूरा थियोरेटिकल टेक्स्ट दिया हुआ है, है कि नहीं? ठीक है, तो अब बात आती है सिस्टमैटिक्स टर्म क्या होता है, तो इसको भी क्विकली देख लेते हैं। सिस्टमैटिक्स का मतलब क्या होता है? Uh, human being were since long not only interested in knowing more about different kinds of organisms and their diversities, but also relationship amongst them. This branch of study was referred to as systematics. Systema का मतलब होता है systematic arrangement of organisms. ठीक है, सो लिनियस जो है उन्होंने किताब लिखी Systema Naturae. Okay, the scope of systematics was later enlarged to identification, nomenclature, classification. Systematics takes in account evolutionary relationship between the living organisms. बच्चों बहुत ज्यादा बार इस पे क्वेश्चन आता है, टेक्सोनॉमी एंड सिस्टमैटिक्स में डिफरेंस क्या है। So taxonomy deals only with the four things. क्या क्या थी वो? हम बोलेंगे categorization, characterization, identification, classification, nomenclature. Systematics deals with all these four, but fifth is evolutionary relationship amongst these organisms also. So this is how it is done. ठीक है, चलिए सो, बच्चों अब हम लोग पढ़ते हैं टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज के बारे में कि कैटेगराइजेशन या कैटेगरीज कौन कौन सी बनती है, ठीक है। तो उसके पहले हम एक छोटा सा एग्जाम्पल समझते हैं कि तुम लोग स्कूल जाते हो ना, स्कूल में मैं अगर पूछूं तुम्हारे सामने क्या क्या लोग दिखते हैं तो तुम बोलोगे मैम स्टूडेंट्स दिखते हैं अलग अलग क्लासेस के, ठीक है। और क्या दिखता है, अकेडमिक स्टाफ दिखता है, जैसे कि टीचर्स दिखते हैं बहुत सारे, कई सारे टीचर्स जो है वो लोअर क्लासेस को पढ़ाते हैं, जैसे कि फर्स्ट से फिफ्थ, कई सारे टीचर हायर क्लासेस को पढ़ाते हैं जो बड़े बच्चे हैं उनको, जैसे कि हम मान सकते हैं फिफ्थ से लेके और ऊपर तक ट्वेल्थ तक। और टीचर्स के अलावा और भी कोई होता है, तुम बोलोगे यस मैम, जैसे फिजिक्स टीचर्स का एक कैटेगरी अलग है, केमिस्ट्री टीचर्स हैं, बायोलॉजी टीचर्स हैं, एनवायरमेंट साइंस मतलब जो भी तुम्हारा सोशल साइंस है उसके टीचर्स हैं, अलग अलग टीचर्स की कैटेगरीज है, ठीक है। मैंने कहा टीचर्स ही होते हैं और कुछ नहीं होता है, तुम बोलोगे नहीं मैम ऐसे भी स्टाफ होता है जो कि नॉन टीचिंग स्टाफ होता है, जो कि बाकी एक्टिविटीज का ध्यान रखता है, जैसे कि फीस लेने के लिए अकाउंटेंट होता है वहां पर एक, है ना, और पूरे स्कूल के मैनेजमेंट देखने के लिए वर्कर स्टाफ होता है जो कि कंटिन्यूसली क्लीनिंग वगैरह का ध्यान रखता है। फिर मैंने कहा अच्छा ये उसके उसके अलावा क्या, तुम बोलोगे यस मैम प्रिंसिपल्स होते हैं, और क्या होते हैं, तो तुम बोलोगे मैम हो सकता है इसके ऊपर भी डीन है कोई, ठीक है। तो ये सारे लोग आपको वहां पर नजर आते हैं, इजंट it. तो अगर मैंने आपसे बोला कि कौन कौन आपको दिखता है, तो आप बोलोगे पूरी ऑर्गेनाइजेशन नजर आ रही है हमको, तो सही बात है। वैसे ही कैटेगराइजेशन में मैं अगर बोलूं स्कूल का सिस्टम हमने बात की तो हमारे सामने ये ऑर्गेनाइजेशन लेवल आया। वैसे ही बच्चों हम ऑर्गेनिज्मिक लेवल पे जब आप बात करने जा रहे हैं तो आप यहाँ पर ध्यान से देखिए कि आपको क्या क्या दिखने वाले हैं कैटेगराइजेशन। तो ये आपको एक प्रॉपर हायरार्की मिलेगी। हायरार्की का मतलब कुछ और नहीं होता बल्कि अरेंजमेंट पैटर्न। जब तुमसे मैंने कहा सबसे ऊपर किसको रखोगे स्कूल वाले में, तुम बोलोगे मैम डीन को रखेंगे, उसके बाद प्रिंसिपल को रखेंगे, उसके बाद एकेडमिक स्टाफ, उसके बाद नॉन टीचिंग स्टाफ, उसके बाद स्टूडेंट्स आएंगे। ये पैटर्न रहेगा तुम्हारा, इजंट it. वैसे ही हायरार्की अगर हम बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन की हायरार्की डिस्कस करने लगे तो यहाँ पर हमारे सामने क्या आता है, सबसे ऊपर कौन आता है, तो हम बोलेंगे किंगडम आता है, ठीक है। अभी तुम लोगों को ये डायग्राम ऐसा उल्टा दिख रहा है, डज not matter, ये एक्चुअली में हमने इसको वन बाय वन समझा, ठीक है। आप चाहे तो किंगडम सबसे ऊपर रख के मैं नीचे इस पूरे चार्ट को बना सकते हैं, not a big deal. तो हम स्टेप्स देखते हैं कि क्या स्टेप्स आती हैं। तो पहले आता है किंगडम, कौन से किंगडम में ऑर्गेनिज्म बिलोंग करता है, ठीक है। क्या वो एनिमल किंगडम का है, कि वो प्लांट किंगडम का है, कि वो फंगस है, कि वो बैक्टीरिया मोनेरा किंगडम का है, कि वो प्रोटिस्टा किंगडम का है, कौन से किंगडम का वो ऑर्गेनिज्म है। लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं ना, कैटेगरी में प्लेस करेंगे। तो मैं मशरूम की बात करूंगी तो कहाँ प्लेस करूंगी, किंगडम फंजाई में। मैं मैंगो ट्री की बात करूंगी कहाँ प्लेस करूंगी, किंगडम प्लांटे में। किंगडम के बाद में क्या आता है, फाइलम आता है, ठीक है। फाइलम के बाद में क्या आता है, तो हम लोग बोलते हैं क्लास आता है, ठीक है। किंगडम के बाद में आता है फाइलम, फाइलम के बाद में क्या आता है हमारा क्लास आता है। उसके बाद में हमारा क्या आता है, ऑर्डर आता है।
ठीक है, ऑर्डर के बाद क्या आता है? फैमिली आता है। फैमिली के बाद क्या आता है? तो मैं बोलूंगी जीनस, और जीनस के बाद क्या आता है? मैं बोलूंगी स्पीशीज। तो तुम बोलोगे मैम ये जो स्टेप्स हैं इसके अलावा कुछ और नहीं आ सकता? आ सकते हैं, सब कैटेगरीज भी आ सकती हैं, जैसे कि सब क्लास, सुपर क्लास, क्लास, ठीक है, ऐसे सब फाइलम, ठीक है, तो सब कैटेगरीज भी इनमें शामिल हो सकती हैं, पर ये जनरलाइज चार्ट है जिसके अंदर हम बात कर रहे हैं। तो आपको अगर ये टेक्सोनॉमिकल हायरार्की समझ में आई है, क्या हायरार्की है, तो आप बोलेंगे यस मैम ये हायरार्की मतलब इन सब कैटेगरीज को कलेक्टिवली अगर हम स्टेप बाय स्टेप समझ रहे हैं, ठीक है, सब ऑर्गेनाइजेशन को साथ में बात कर रहे हैं, तो हम इसको बोलेंगे टेक्सोनॉमिकल हायरार्की, ठीक है। और इस इंडिविजुअल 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 को क्या बोलूंगी मैं? टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज, ठीक है। तो टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज में क्या आ जाएगा? तो आप बोलोगे मैम फाइलम एक टेक्सोनॉमिकल कैटेगरी, तो बोलूंगी यस यस बिल्कुल करेक्ट, ठीक है, समझ आई बात। तो ये हुआ हायरार्की, और इंडिविजुअल को क्या बोलते हैं? टेक्सोनॉमिकल कैटेगरी बोलते हैं, या टेक्सा बोलते हैं, या टेक्सॉन भी बोल सकते हैं। ओके बच्चों, so this is done, yes और नो, ठीक है। तो अब आपको वो समझ में आया कि टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज क्या है। आप लोगों को याद करने का तरीका या निमोनिक बताती हूँ मैं एक, कि टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज को हम कैसे ध्यान रखेंगे। जस्ट सेकेंड, हाँ <clears throat> ओके, हम यहाँ लिख के याद करते हैं। देखिए, तो टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज को हम याद कैसे रखते हैं? सो if I से कि मुझे इसका कोई सीक्वेंस आता हो तो मैं ज्यादा बेहतर याद कर पाऊंगी, निमोनिक आता हो तो। तो आपको याद रखना है, वन सेकेंड ना, तो आपको याद करना है किंगडम, ठीक है, सबसे पहले है ना, फाइलम, क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस और स्पीशीज। यही होता है ना सीक्वेंस, ठीक है। तो सीक्वेंस के लिए एक निमोनिक याद रख सकते हो तुम लोग, हालांकि ये सीक्वेंस तो ऐसे भी याद हो जाता है बच्चों को, पर जिनको नहीं याद हो रहा है लाइन बाय लाइन निमोनिक से याद रखना। ऐसे याद रखेंगे अपन, एक बहुत काइंड प्रोफेसर रहता है तो वो क्या है, जल्दी बेवकूफ बन जाता है बेचारा। तो काइंड प्रोफेसर क्या करता है, जो बच्चे उनको चिढ़ाते हैं कि सर आप तो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया है, उनको पास कर देता है, और जो अच्छे बच्चे हैं जो कि चिढ़ाते नहीं है उनको वो फेल कर देता है। तो kind professor can often fail good students, ये निमोनिक से याद कर लेना तुम लोग, तो तुम्हारे लिए इसको याद करना थोड़ा सा इजी बन जाएगा। Kind professors can often fail good students. Kingdom, phylum, class, ठीक है, ऑर्डर, फैमिली, जीनस, स्पीशीज, याद रहेगा। ये सीक्वेंस है, ये सीक्वेंस में ही आपको हमेशा टेक्सॉन्स को प्लेस करना है, ठीक है। तो एक बार क्विकली एनसीईआरटी की थ्योरी रीड करते हैं, एनसीईआरटी क्या बोल रही है हमें इस कॉन्टेक्स्ट में। चलिए, NCERT का थ्योरी मेरे साथ साथ में देखेंगे सब बच्चे। Classification is not a single step process, एक स्टेप नहीं है, मल्टीपल स्टेप्स में हम उनको प्लेस कर रहे हैं, मल्टीपल कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे हम मल्टीपल टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज में उनका प्लेसमेंट देखने वाले हैं। But involves hierarchy of steps in which each step represents a rank or a category. हर एक स्टेप एक कैटेगरी है, स्पीशीज एक कैटेगरी है, एक रैंक है। Since the category is a part of overall taxonomical arrangement, it is called as taxonomic category. हम इसको टेक्सोनॉमी के अंदर पढ़ रहे हैं क्योंकि तो हम उस रैंक को या कैटेगरी को टेक्सोनॉमिक कैटेगरी बोलेंगे, ठीक है। ऑल टुगेदर सारी की सारी कैटेगरीज को मिलाकर बोलते हैं taxonomical hierarchy. Each category referred to as a unit of classification in fact represents a rank and is commonly termed as taxon. उसको आप लोग टैक्सॉन भी बोल सकते हैं, ठीक है बच्चों। क्या ये बात समझ में आई है अच्छे से? तो ये जो चार्ट है, ये चार्ट आपको आना चाहिए है और इसके बारे में अब हम इंडिविजुअल लेवल पर सारे के सारे टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज को इंडिविजुअल लेवल पर समझने वाले हैं। बहुत सिंपल होता है वो, बिल्कुल भी टफ नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर एक ये वाला पॉइंट देखो, taxonomic categories and hierarchy can be illustrated by an example. अपने को एक एग्जांपल दे रहे हैं, उसमें वही एग्जांपल दे रहे हैं जो आपको दे चुकी हूँ। एक ऑर्गेनिज्म का ग्रुप बता रहे हैं अपने को जिसके पास में three pair jointed legs present है, ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स है, और उस ऑर्गेनिज्म के ग्रुप में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है, लेकिन सभी के पास एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक क्या है, सबके पास में three pair jointed legs present है, ठीक है। It means insects are recognizable concrete objects which can be classified and thus were given a rank or a category, ठीक है। अब इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ ये किसके बारे में बात कर रहे हैं, ये इन सभी के बारे में बात कर रहे हैं जिनके पास में थ्री पेयर लेग्स प्रेजेंट है। Lady bug three pair legs, देखो one two three pair legs, ठीक है। ड्रैगन फ्लाई आपको दिख नहीं रहे हैं, लेकिन नीचे थोरेसिक एरिया में थ्री पेयर लेग्स हैं। Grasshopper three pair, ant, mosquito, butterfly, beetle, moth, bee, सबके पास में बच्चों थ्री पेयर अपेंडेजेस प्रेजेंट हैं, इसलिए ये सबको हम कलेक्टिवली इंसेक्ट ग्रुप में रख सकते हैं क्योंकि इन सबके पास में three pair jointed appendages present है। ओके, अच्छा, ऐसे कई सारे हम और ग्रुप्स के नामकरण कर सकते हैं, हम अभी आगे आने वाले समय में करने ही वाले हैं, जो भी हम थ्योरी पढ़ेंगे उसमें। सो दिस इज ऑल, ठीक है, इतना ही पढ़ना है, ये बेसिक बेसिक बातें हमने की है ना। सो, अब आपको पता है टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज जो है ये सिर्फ बाहरी बेसिस पे क्लासिफिकेशन नहीं बल्कि उनके इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स को भी हम लोगों ने कंसिडरेट किया हुआ है। ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ बाहर से देख के बोल दिया, ठीक है।
Now taxonomical categories में क्या क्या आते हैं? किंगडम आता है, फाइलम, डिवीजन भी बोल सकते हैं प्लांट्स के लिए। फाइलम शब्द का इंटरचेंजेबल शब्द डिवीजन है प्लांट्स के लिए। Then class, order, family, genus, species, ठीक है, ये सब। हाँ जी, क्या ये बात समझ में आई है? अच्छा, अब ये जो बात हमें समझ में आ गई तो अब इसके बाद में हम पढ़ने वाले हैं different different individual taxonomical ranks या कैटेगरीज को इंडिविजुअल लेवल पर। अब तुम्हारे सामने इमेज आ चुका है, इस इमेज को ध्यान से देखेंगे सब बच्चे। ये जो इमेज है यहाँ पर आपके सामने तीन डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है, तीन डिफरेंट डिफरेंट प्लांट प्रेजेंट है, ठीक है। पहला ये प्लांट है, ये है पोटैटो। दूसरा ये प्लांट है, इसको हम लोग बोलते हैं <clears throat> blackberry. और तीसरा जो प्लांट है इसको हम बोलते हैं ब्रिंजल, ठीक है। इनके नाम हम देखते हैं कि इनके बॉटनिकल या सिस्टमिक नेम क्या है। तो जब इनके सिस्टमिक नेम देखने जाती हूँ तब मुझे मालूम पड़ता है कि इसका नाम है Solanum tuberosum, Solanum tuberosum, okay. क्या नाम है इसका? सोलानम ट्यूबरोसम। ये देखो, सोलानम ट्यूबरोसम। इसका नाम क्या है नीचे वाले का? सोलानम मेलोनजेना। और इसका नाम क्या है? Solanum nigrum. बच्चों एक बात मुझे जल्दी से बता दो कि क्या मैंने इनके नाम लिखने में कुछ गड़बड़ कर दी? तुम लोगों को फटाफट से दिमाग में मेरी गड़बड़ रियलाइज हो जानी चाहिए। मैं बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर के रूल के अगेंस्ट जाके तो नहीं कुछ कर चुकी हूँ। हाँ जी, मैंने अभी कुछ गड़बड़ करी है यहाँ पर। एक second. So what is that mistake which I have done right now? If the students can tell me, that will be the best thing. Yes, I have not yet underlined these names. इनको हमें क्या करना पड़ेगा? मैंडेटरीली सेपरेटली अंडरलाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, तभी हम बता पाएंगे कि ये लैटिन लैंग्वेज में लिखे हुए हैं या नहीं लिखे हुए हैं, ठीक है। अब आप देखेंगे इन सभी के नाम में कुछ सिमिलैरिटी है क्या? यस, इनका जीनस सबका सेम है लेकिन स्पीशीज अलग है, तो इसीलिए मैं इस निग्रम को एक अलग स्पीशीज मानूंगी, मेलोंजेना को अलग स्पीशीज और पोटैटो को अलग स्पीशीज। तुमको लग रहा होगा ना मैम समवेयर सिमिलर दिख रहे हैं, है ना, पर एग्जैक्टली सेम है क्या? नहीं, वो छोटे साइज में है, ये थोड़े बड़े साइज में है, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों में काफी सिमिलैरिटी दिख रही है, पर एग्जैक्टली हंड्रेड परसेंट सिमिलैरिटी नहीं है। इसका मतलब कि ये मॉर्फोलॉजिकली डिफरेंट दिख रहे हैं और ये मेलो, ये मेलोंजेना और नाइग्रम के प्लांट्स आपस में रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते।
लेकिन मेलोन्जेना मेलोन्जेना आपस में रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, नाइग्रम नाइग्रम आपस में रिप्रोड्यूस कर सकता है, ट्यूबरोसम ट्यूबरोसम आपस में रिप्रोड्यूस कर सकता है। सेम स्पीशीज के ऑर्गेनिजम्स जो रहते हैं वो आपस में रिप्रोड्यूस कर सकते हैं और प्रोजेनी बना सकते हैं। अलग अलग दो स्पीशीज के ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते, हल्का भी बदलाव भयंकर बदलाव हो जाता है। ठीक है, क्या ये बात समझ में आई? तो ये काफी ज्यादा क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज हैं, पर ये सेम स्पीशीज नहीं है, ये सब अलग अलग हैं। ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आई है। अच्छा, अब आप इन दोनों फोटोज को देखिए, इन दोनों को देखिए क्या लगता है? ये वाला जो है आपका पैंथेरा टाइग्रिस है और ये है Panthera leo, Panthera Tigris and ये है पैंथेरा लियो। अरे ओके, पैंथेरा लियो। ठीक है बच्चों, पैंथेरा टाइग्रिस और पैंथेरा लियो में दोनों जीनस सेम है, पैंथेरा पैंथेरा, लेकिन स्पीशीज वाइज डिफरेंट है। ये टाइगर है, ये लायन है। हालांकि इनके हाइब्रिड्स बन जाते हैं लाइगर और टाइगॉन नाम के, लेकिन ये रियल लाइफ में नेचुरल कंडीशंस में रिप्रोड्यूस नहीं करते। ह्यूमन इनका आर्टिफिशियल रिप्रोडक्शन करवा देता है, वो बात अलग है क्योंकि वो ह्यूमन करवा रहा है। नॉर्मली ये दोनों स्पीशीज आपस में रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं, लेकिन लियो लियो के साथ रिप्रोडक्शन कर सकता है, टाइग्रेस टाइग्रेस के साथ में रिप्रोडक्शन की प्रोसेस को कंप्लीट कर सकता है। समझ आई बात? ठीक है, तो ये स्पीशीज की बात हुई। होमो, अब देखो ह्यूमन में भी डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज है। तो अभी हम बात करें तो हमारे सबसे पहले थे होमो हैबिलिस, उसके पहले भी और थे Homo habilis, Homo erectus, Homo neanderthalensis और फिर होमो सेपियन। ठीक है, तो आप देखेंगे होमो में भी स्पीशीज अलग अलग है, habilis, erectus, Neanderthal man, sapien, तो ये स्पीशीज है। ठीक है, तो जो सफिक्स होता है नाम में वो होता है स्पीशीज और प्रीफिक्स क्या होता है? जीनस। हाँ जी, क्या ये बात समझ आई है सभी को? चलिए, तो ये देखो फटाफट से टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज के बारे में हम क्या समझ रहे हैं। What are we understanding here? Taxonomical studies consider a group of individual organisms with fundamental similarities. बहुत ज्यादा मैच करेगा। लाइक like, तुम मान के चलो एक बैंगन और दूसरा बैंगन, तो तुम बोल दोगे कि हाँ ये सेम है, लेकिन एक छोटी सी बेरी रख दी मैंने और एक बैंगन रखा है तो डिफरेंट हो गया बच्चों। ठीक है, तो ये फंडामेंटल सिमिलैरिटीज होंगे तो स्पीशीज है। One should be able to distinguish one species from other species, related species by some morphological differences. ठीक है, Mangifera indica, Solanum tuberosum, Panthera leo, ये सब के सब में इंडिका, ट्यूबरोसम और लियो स्पीशीज होती है। डेफिनेट सी बात है, हमें मालूम है। तो फर्स्ट वर्ड इनका जीनस होता है। ठीक है, Each genus may have more than one specific epithet. जैसे हमने देखा सोलानम के कितने स्पेसिफिक एपिथेट मैंने आपको बताया, तीन बता दिए, और भी होते हैं, जैसे ट्यूबरोसम हो गया, मेलॉन्जेना हो गया, नाइग्रम होते हैं, और भी होते हैं बच्चों, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों को समझ में आना चाहिए, पैंथेरा का भी पैंथेरा लियो होता है, पैंथेरा टाइग्रिस होता है, ह्यूमन का भी डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज होता है, ठीक है। So this is species, fundamental similarity species, morphologically exact copies of each other, we can say very similar. Okay, now अब यहां पर देखेंगे आप सब लोग, ये ध्यान से देखा, सब पैंथेरा है, है ना? Panthera onca jaguar, Panthera tigris tiger, Panthera pardus leopard, Panthera uncia snow leopard, Panthera leo lion, ये तुमको काफी सेम दिख रहे हैं, लेकिन एग्जैक्टली सेम तो ये भी नहीं है, क्योंकि ये अलग-अलग स्पीशीज हैं। इनको और इनको ध्यान से देखेंगे तो आप बोलेंगे मैम बहुत डिफरेंट है ये, ये तो कैट्स है मैम, वो पहले वाले कैटेगरी में जो थे हमारी पैंथेरा आ रहे थे सारे, ये हमारे पास में जो सारे आ गए हैं ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर, इन सब का नाम तो मैम फेलिस होता है, क्योंकि ये जीनस फेलिस है और फेलिस जीनस में आते हैं कैट्स, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कैट्स, अलग अलग टाइप के कैट्स। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कि जीनस जो है उसमें हम क्या बात करते हैं कि क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज साथ में आते हैं, तो आप फर्स्ट जो लायन वाला पिक्चर था उसको और कैट वाला पिक्चर था उसको थोड़ा डिफरेंट रख पा रहे हो, अलग अलग है बोल के, राइट, क्योंकि वो दोनों अलग अलग जीनस को बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने दो जीनस पढ़े, Panthera genus was differing with from Felis genus, ठीक है, in that they are very different looking from each other, very different looking from each other, ठीक है। तो अब यहां पर देखो, genus comprise a group of related species, ठीक है, जैसे कि Solanum tuberosum is related to Solanum nigrum, तो ये रिलेटेड स्पीशीज हो गया। पैंथेरा लियो, पैंथेरा पार्डस, ठीक है, पैंथेरा अंसिया, पैंथेरा लियो, ये सब रिलेटेड स्पीशीज। लेकिन Panthera and Felis very different, क्योंकि इनके जीनस ही डिफरेंट है, ठीक है। So we can say that genera are aggregates of closely related species. For example, potato and brinjal are two different species, but both belong to genus Solanum. Lion, leopard and tiger belong to, we can say, Panthera. This genus will be differing from the genus Felis. ठीक है, अलग हो गया, हो गया। पर अगर मैं तुमसे पूछूं बच्चों की कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स मुझे बता सकते हो, क्या तुम्हें लायन के साथ में ज्यादा मैच करता हुआ डॉग लगता है या लायन के साथ में ज्यादा मैच करता हुआ कैट लगता है? तो हम लोगों ने बचपन से कहावत सुनी होती है कि शेर की मौसी होती है बिल्ली, सुनते हैं ना ऐसा? तो ये क्या बात हुई? तो इसका मतलब कि ये एक ही परिवार के हैं। तो अब इनके बारे में बात करेंगे कि एक ही फैमिली में बिलोंग कौन कौन करता है, ठीक है। तो अब यहाँ देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको ऑर्गेनिजम्स दिख रहे हैं, प्लांट्स दिख रहे हैं, प्लांट प्रोडक्ट्स दिख रहे हैं। ये ब्रिंजल दिख रहा है, ये शिमला मिर्च है, ये डिफरेंट टाइप की कैप्सिकम है, ये बेल पेपर है, ये भी शिमला मिर्च दिख रही है, सॉरी मिर्च दिख रही है एक टाइप की। Then potato दिख रहा है मुझे, अगेन, uh, मिर्च, टमाटो दिख रहा है मुझे, क्या क्या दिख रहा है I don't know, बहुत सारी चीजें हैं। पर ये सब के सब बच्चों सेम फैमिली को बिलोंग करते हैं, ये सब एक ही परिवार के लोग हैं। और इनका परिवार का नाम क्या है? इनका परिवार का नाम है सोलानेसी। ये सब के सब सोलानेसी फैमिली के मेंबर्स हैं। मतलब कि सोलानेसी फैमिली में डिफरेंट डिफरेंट जीनस आएंगे जिनमें कुछ कुछ मैच करता हो। बात समझ आ रही है? Species fundamental similarity, genus closely related species, family closely related genus, एक साथ में रख दिए गए हैं, ठीक है। तो ये समझ आया। इसका अगला देखो, यहाँ पर ये तुम्हें तीन डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिजम्स देखने को मिल रहे हैं जो कि सेम फैमिली को बिलोंग करते हैं, ठीक है। इनके नाम मैं आप लोगों को बता देती हूँ ये कौन कौन है। This is none other than the tomato, ठीक है। ये क्या है हमारा टमाटो का प्लांट है। ये हमारा क्या है, ये है पेट्यूनिया, पेट्यूनिया, ठीक है। और इसके बाद वाला क्या आ जाता है, जस्ट सेकेंड ना, थर्ड वाला जो आ जाता है this is दतुरा, ठीक है। तो टमाटो, पेटूनिया, पेटूनिया एंड दतुरा तीनों के तीनों अलग दिखने के बावजूद भी क्लोजली रिलेटेड जीनस हैं, सेम फैमिली के मेंबर्स हैं। ये सब के सब सोलानेसी में आ जाते हैं। इसका मतलब मैं अगर यहाँ पे पटाटो भी रख दूंगी तो कोई बुरी बात नहीं, क्योंकि वो भी आ जाएगा इधर। मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च रख दी तो भी आ जाएगी, because वो सब के सब जो है ये सब सोलानेसी फैमिली के मेंबर्स हैं, ठीक है। बात समझ आई? अभी तक तो मैं बिल्लियों को और शेर वाली कैटेगरी को बिल्कुल डिफरेंट रख रही थी, लेकिन अब मैं साथ में रखने वाली हूँ क्योंकि वो सेम फैमिली के हैं, ठीक है। तो उनकी फैमिली का नाम हो जाता है क्या? उनकी फैमिली का नाम होता है फेलिडे। फेलिडे फैमिली को बिलोंग करते हैं। देखिए क्या क्या आ रहा है, इधर टाइगर भी आ गया, यहाँ पे हमारे को पोलर कैट दिख रही है, यहाँ पर you know all wild cats and different different lions and everything is coming under the same family, and this family is Felidae. Different different genus like Panthera and Felis are together present in the Felidae family. समझ आया बात? आप देखिए ये सब भी एक परिवार है। कौन सा परिवार है? इसको हम बोलेंगे कैनिडे फैमिली। कैनिडे, कैनिडे में कौन कौन आ जाते हैं बच्चों? आप देखेंगे यहाँ पर डॉग भी है, वुल्फ भी है, कोयोटे भी है, जैकॉल भी है, फॉक्स भी है, ये सब एक ही कैटेगरी में आ गए हैं। They are closely related genuses present inside Felidae category.
ठीक है, फैमिली। <clears throat> ओके, तो ये समझ आया है सभी को? तो यहाँ पर ध्यान से देखेंगे। The next category is family. और फैमिली में क्या आ जाता है? फैमिली में आ जाता है closely related genera with still number of similarities as compared to genus and species. थोड़ा सा कम सिमिलरिटीज जीनस की कंपैरिजन में, जैसे कि मेलोनजेना और नाइग्रम दोनों पर्पल पर्पल दिख रहे थे, लेकिन टमाटो और ब्रिंजल सेम नहीं दिख रहे हैं, पर फिर भी वो सेम फैमिली में है। ठीक है, तो जैसे जैसे हम ऊपर मूव करते जाएंगे, मतलब स्पीशीज से जीनस में आए, जीनस से फैमिली में आए, कैरेक्टरिस्टिक्स की सिमिलैरिटी थोड़ी सी कम पड़ती जाएगी। ठीक है, okay, families are characterized on the basis of vegetative and reproductive features of the plant species. Among the plants, for example, three different genera, Solanum, मतलब टमाटो वाला, Petunia and Datura are placed in the family Solanaceae. Among animals, genus Panthera, lion, tiger, leopard वगैरह सब साथ में फेलिस के साथ में रख दी गए इन द फैमिली फेलिडे। ठीक है, और डॉग फैमिली को हम क्या बोल देते हैं? कैनिडे। बात समझ आई सभी को? अच्छा ठीक है, ओके फाइन। अब मैंने कहा यार, अब मैं चाहती हूँ कि डॉग, एक मेरे पास डॉग है, एक कैट है, एक लायन है, एक काउ है। ठीक है, क्या मैंने बोला? एक डॉग है, एक कैट है, एक लायन है, एक काउ है, एक गोट है। बोलो क्या कैटेगरीज बनाओगे? तब तुम बोलोगे मैम डॉग, लायन और कैट तीनों के तीनों जो है वो कार्निवोर्स हैं, तो हम उसको एक तरफ कर देते हैं, और काउ और गोट को एक तरफ कर देते हैं, हार्बीवोर्स हैं। कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि ये ऑर्डर में हम यही करने वाले हैं अब आगे। तो आप देखेंगे ऑर्डर के अंदर जो फैमिलीज में आपस में कुछ मैच लग रहा है ना, हल्का फुल्का भी सेम कैरेक्टर है, एक कॉमन पॉइंट है, तो वो साथ में आ जाते हैं ऑर्डर में। यहां देखेंगे ये और ये फ्लोरल कैरेक्टरिस्टिक्स काफी सेम लग रहे हैं ना बच्चों, इस प्लांट के फ्लोरल कैरेक्टरिस्टिक्स कैटेगरीज और इस प्लांट के अंदर जो फ्लोरल कैरेक्टरिस्टिक्स की कैटेगरीज दिख रही है काफी सेम, काफी मैच करता हुआ सा लग रहा है क्या आपको? ये है आपकी कॉन्वल्व्यूलेसी और ये है आपकी सोलानेसी। दोनों अलग अलग फैमिलीज हैं, लेकिन ये दोनों सेम ऑर्डर में आने वाले हैं, और उस ऑर्डर का नाम क्या है? पॉलीमोनियल ऑर्डर। ये पॉलीमोनियल में ये भी आता है, पॉलीमोनियल में ये भी आता है। पॉलीमोनियल एक ऑर्डर है, वो ऑर्डर में ये दोनों फैमिलीज को साथ साथ में क्यों रखा मैंने? इनके फ्लोरल कैरेक्टरिस्टिक्स सेम लगते हैं, इनके फ्लावर्स वेरी सिमिलर लगते हैं, ऐसा लगता ही नहीं है कि ये दो अलग अलग फैमिली से मेंबर्स हैं। इस कारण से हम इसको सेम ऑर्डर में रखें। ऐसे यहाँ पर आप देखेंगे ये सब के सब कार्निवोरा के मेंबर्स हैं, जिसमें कि बेयर भी आ जाएगा आपका, लायंस आ जाएंगे, चीता आ जाएंगे, पांडा आ जाएगा, जैकॉल, फॉक्स, कैट, ठीक है, लायन, वुल्फ, सब कुछ, क्योंकि ये सब के सब कार्निवोर्स है। They will be feeding upon the Animals, ठीक है, they will be eating the animals, इसलिए सबके सब कार्निवोरा ऑर्डर हो गया। समझ आया? तो ये हुआ ऑर्डर की बात। सो अब हम क्या पढ़ रहे हैं इस ऑर्डर की बात में, समझते हैं फटाफट से एनसीईआरटी क्या बोलती है। देखो एनसीईआरटी को साथ में लेके चलने का फायदा समझ आ रहा होगा कि जैसे जैसे मैं शब्द बोल रही हूँ, कॉन्वल्व्यूलेसी, सोलानेसी दिमाग में छप रहे हैं। एनसीईआरटी पढ़ोगे बोलोगे अरे तो हमको आता है, हलवा, मजा आ गया। क्यों आ गया मजा? क्योंकि सब आता है। क्यों आता है? क्योंकि एनसीईआरटी साथ साथ में पढ़िए लेक्चर के, ये बेस्ट एडवांटेज होता है, ठीक है। जब टीचर समझा रहा है और आप एनसीईआरटी साथ में लेके पढ़ रहे हैं, this is the best way of studying if you are a NEET aspirant. Okay, देखिए, you have seen earlier that categories like species, genus and families are based on number of similar characters. Generally, order and other higher taxonomic categories are identified on the basis of aggregate characters. Aggregate characters की बात करेंगे तो हम ऑर्डर की बात करेंगे, ठीक है। ऑर्डर एक हायर कैटेगरी ना बच्चों, क्योंकि is the assembling of families which exhibit a few similar characters. थोड़ा भी सिमिलरिटी है, फ्लावर का स्ट्रक्चर सिमिलर है तो ऑर्डर सेम, कार्निवोरस है ऑर्डर सेम, ठीक है। The similar characteristics are less in comparison to the different genera included in the family. Plant में जैसे बात करें कॉन्वल्व्यूलेसी, सोलानेसी सेम ऑर्डर में रखते हैं, पॉलीमोनियल्स, <clears throat> क्योंकि इनका फ्लोरल कैरेक्टर सेम है। एनिमल ऑर्डर कार्निवोरा में फेलिडे और कैनिडे आते हैं क्योंकि ये दोनों के दोनों कार्निवोर्स हैं, है ना। अब मैंने कहा यार ऑर्डर की भी बात हो गई, ठीक है, फैमिली हो गया, ऑर्डर हो गया, अब क्या आता है? क्लास आता है। क्लास में कौन आएगा? मैंने कहा कि क्लास में वो आएँगे जो कि ऑर्डर्स में सिमिलैरिटी है। कैसे? तो मैं बोलूंगी जिनके अलग अलग ऑर्डर्स सेम कैरेक्टर बियर करते हैं। जैसे कि मैंने कहा लायन के पास में भी बॉडी हेयर होता है, मैमरी ग्लैंड्स होता है। काउ के पास में भी बॉडी हेयर होता है, मैमरी ग्लैंड्स होते हैं। ह्यूमन के पास में भी बॉडी हेयर होता है, मैमरी ग्लैंड होता है। क्या ये कॉमन कैरेक्टर हो गया? एलिफेंट के पास में भी ऐसा ही है, लायन के पास में भी ऐसा ही है, डॉग के पास में भी ऐसा ही है। क्यों ना मैं इन सबको साथ में कर दूं जिन सबके पास में मैमरी ग्लैंड है, जिन सबके पास में मस्कुलर डायफ्राम है, <clears throat> जिन सबके पास में बॉडी हेयर, तीनों होंगे तो मैमल्स। <clears throat> समझ आया? So this is how we are keeping different different organisms very unrelated in shape and size. बहुत डिफरेंट दिख रहे हैं, ठीक है। वेल्स है ना, और जीब्रा, डॉल्फिन्स, इनमें बिल्कुल सिमिलैरिटी नहीं नजर आती, फिर भी साथ में रख दिए गए हैं क्योंकि कुछ तो इनमें कॉमन है, तो क्लास हुई, ठीक है। तो दिस कैटेगरी मतलब कि class included includes the related orders. Example order Primata, जिसमें मंकी गोरिल्ला आते हैं, गिबन्स आते हैं, उसको हमने मैमेलिया में रख दिया है कार्निवोरा के साथ में, ठीक है बच्चों। मतलब मैं क्या कर रही हूँ, हर्बीवोर हो चाहे कार्निवोर हो, चाहे पेड़ पे रहता हो चाहे जमीन पे रहता हो, लेकिन अगर इनके पास में बॉडी हेयर है, इनके पास में कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि मैच करते हुए से नजर आ रहे हैं, हमने उनको सेम क्लास में रख दिया है, ठीक है। बहुत डिफरेंट है हालांकि वो एक दूसरे से, पर फिर भी एक क्लास में आ चुके हैं। क्यों आ पा रहे हैं? क्योंकि उनके पास में कुछ सिमिलैरिटीज हैं।
And last but not the least, हम क्या करेंगे अब, हमारे पास में क्लास हो गया, अब हमारे पास में क्या आएगा, फाइलम आएगा। फाइलम इसका भी ऊपर वाला वर्जन, जहां पर कि हल्के फुल्के कैरेक्टरिस्टिक्स की रिजेम्बलेंस आ रही है तो एक जैसे, मतलब कि मैंने बोला जितने भी ऑर्गेनिजम्स के पास में एक नोटोकॉर्ड है उन सबको मैं कॉर्डेटा बोल दूंगी। बोलो समझ में आई बात? जिनके पास में नोटोकॉर्ड नहीं है, इकट्ठे सारे एनिमल्स को मैं नॉन कॉर्डेट बोल दूंगी, है ना। तो हमने क्या किया अब यहाँ पर, हमने एक ऐसे कैटेगरी बनाई जो कि बहुत बड़ी कैटेगरी है, उसमें बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स विविध प्रकार के नजर आएंगे। मतलब कि यहाँ पर मैंने बटरफ्लाई को रख दिया है स्टारफिश के साथ में, क्यों रख दिया है, दोनों के पास में नोटोकॉर्ड नहीं है, तो क्या बोल दूं, नॉन कॉर्डेटा है। और मैंने क्या कर दिया है, दो और ऑर्गेनिजम्स को साथ में रखा है। वो ऑर्गेनिजम्स कौन से हैं, हम ऐसा बोल सकते हैं कि एग्जाम्पल में मंकी हो गया और काउ हो गई, साथ में रख दिया। और लिजर्ड को भी मैंने उनके साथ बिठा दिया, लिजर्ड छोटू सी, मंकी इतना बड़ा और काउ मिलाकर तीनों को मैंने क्या दिया, कॉर्डेटा, क्योंकि इनके सबके पास में वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट है और वो भी स्पेशली नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। तो ये हुई बात। तो आप देखिए यहाँ पे lion, salamander, shark, tiger, lamprey, snake, ये सब अलग-अलग दिखने के बावजूद भी हम इनको कैटेगराइज कर रहे हैं एज कॉर्डेटा, फाइलम कॉर्डेटा। ठीक है, तो क्या समझ आया आपको? क्लासेस जिसमें कि फिशेस हैं, एम्फीबियंस हैं, रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं, मैमल्स हैं, ये सबको हम मिलाकर बोल रहे हैं phylum. And all these based on common features like presence of notochord, dorsal hollow neural system are included in the phylum Chordata. In case of plants, classes with a few similar characteristics are assigned to higher category like division. हम प्लांट के केस में फाइलम शब्द का इस्तेमाल नहीं करते, इनफैक्ट हम डिवीजन वर्ड का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं। ठीक है बच्चों, ये चैप्टर टफ तो नहीं लग रहा है बिल्कुल भी, क्योंकि ये चैप्टर के अंदर क्या है, याद करने के लिए काफी कुछ लग रहा है। एक्चुअली में कॉन्सेप्ट रिलेटेड बहुत ज्यादा बड़ी बात हुई नहीं कि कोई मैकेनिज्म पढ़ रहे हो अपन, मैकेनिज्म नहीं है कुछ भी। जैसे कि डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़े तो अच्छा लगता है, हाँ हाँ समझ में आ रहा है, अच्छा इधर गया खाना स्टमक में, ओके ओके। यहाँ पर क्या Convolvulaceae, Solanaceae, what the hell, ऐसे लगता है कई बार, but it is not like that. आपको ये सब चीजों से भी बहुत प्यार हो जाएगा जब आप इसके एनसीईआरटी थॉरो रीडिंग करेंगे और इमेजिन करेंगे। मैं इमेजेस इसलिए तो लाती हूँ ताकि तुम्हारे को दिमाग में छवि बने चीजों की, ना कि कुछ रटना पड़े। Okay, so this is done. अब अगला देखते हैं क्या है हमारे सामने, किंगडम। तो किंगडम क्या हो गया? किंगडम सबसे बड़ा, क्यों? क्योंकि किंगडम में ही सब है। तो किंगडम में क्या क्या किंगडम्स होते हैं? पांच किंगडम क्लासिफिकेशन अपन पढ़ते हैं। मोनेरा जिसमें सारे बैक्टीरियाज आ जाते हैं, फिर प्रोटिस्टा, फिर आता है हमारे पास में फंजाई, फिर आता है प्लांटे, फिर आता है एनिमेलिया। ये पांच किंगडम्स होते हैं, ये सबसे बड़ा हो गया। ठीक है, so this is how we are done with this complete taxonomical categorization system also. All animals belonging to various phyla are assigned to the highest category called as kingdom. Animalia, एक किंगडम है। <clears throat> प्लांट सब किसमें आ जाएंगे? प्लांटे में। मशरूम, फंगस वगैरह सब किसमें आ जाएंगे? फंगस में, ठीक है, किंगडम फंजाई में। किंगडम प्लांटे में क्या आ जाएंगे? सबके सब प्लांट्स आ जाएंगे, ठीक है बच्चों। तो ये बात समझ में आ रही है। तो टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज स्पीशीज से किंगडम तक जो जा रही हैं, अगर मैं बोलूं कि एक स्पीशीज और जीनस में ज्यादा कॉमन फीचर्स होंगे या एक स्पीशीज और फाइलम में, तो आप क्या आंसर करेंगे मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइए। क्या क्वेश्चन है मेरा, एक स्पीशीज और जीनस में ज्यादा मैच होगा कि एक स्पीशीज और किंगडम में ज्यादा मैच होगा, या आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएंगे बच्चों, ठीक है। चलो, तो ये पैराग्राफ पूरा तुम्हारा समझ में आ चुका है, मैंने ऑलरेडी बता दी है ये सारी बातें। अब आप लोगों को ये पूरा हायरार्की हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। So look at the hierarchy in the figure, can you recall the basics of arrangement? For example, as we go higher from species to kingdom, the number of common characteristics goes on decreasing. Okay, ठीक है। Lower the taxa, more are the characteristics that mem-, that members within the taxon share. Higher the category, greater the difficulty of determining the relationship to the other taxa at the same level. ठीक है, so this is done. Okay, तो ये हुआ आपका पूरा का पूरा एक टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज का सिस्टम। बच्चों ऐसे करके बनाएंगे ज्यादा अच्छा रहेगा। एनसीईआरटी हमारी ऐसे बोलती है, सबसे नीचे किंगडम को नहीं लिखती है, ठीक है। तो वो पिरामिड जो था ना, आप उसको बेसिकली इस प्रकार के फ्लो चार्ट में बनाइए कि स्पीशीज, फिर जीनस, फिर क्लास, ठीक है। सॉरी, uh, हम निमोनिक से बात कर सकते हैं अगर अपने लिए याद हो जाए इजीली तो। Kind professors can often fail good students कर देना। तो स्पीशीज, फिर जीनस, फिर हमारा क्या आ जाता है फैमिली, फिर आ जाता है ऑर्डर, फिर आ जाता है क्लास, फिर आ जाता है आ, हमारा फाइलम और फिर किंगडम। ऐसे करके आप याद कर सकते हैं इसको, है ना। और प्लांट में डिवीजन शब्द इस्तेमाल करेंगे। अब कुछ टैक्सोनॉमिकल कैटेगराइजेशन के हिसाब से अपन जैसे ह्यूमन को क्या क्या कैटेगरीज में प्लेस कर रहे हैं या उसके बारे में कुछ जानते हैं, हाउस फ्लाई के बारे में, मैंगो के बारे में, तो organisms along with taxonomical categorization ये सिस्टम देखते हैं। तो ह्यूमन या मैन का याद रखें। तो मैन का नाम क्या है? होमोसेपियन। होमो उसका जीनस है, सेपियन उसका स्पीशीज या स्पेसिफिक एपिथेट है, ठीक है। फिर जब मैं बात करूं कि उसका फैमिली क्या है, तो फैमिली हो जाएगा उसको होमिनिडे, होमिनिडे फैमिली है। ऑर्डर क्या है, तो ऑर्डर है ह्यूमन का प्राइमेटा ऑर्डर में बिलोंग करता है वो। और क्लास क्या है, तो क्लास है ह्यूमन मैमल है, तो मैमेलिया, ठीक है। और इसके अलावा फाइलम या डिवीजन की क्या बात करें तो वो हो जाएगा कॉर्डेटा, ठीक है, कॉर्डेटा फाइलम में बिलोंग करता है। तो ये पूरा सीक्वेंस आपको ध्यान रहना चाहिए। फिर आता है हाउस फ्लाई के बारे में, तो हाउस फ्लाई का नाम क्या है? Musca domestica, Musca genus, domestica उसका स्पीशीज, ठीक है। उसका ऑर्डर क्या है अगर हमसे पूछा तो ऑर्डर है उसका मस्किडे, क्या ऑर्डर है उसका? मस्किडे ऑर्डर है, सॉरी फैमिली है, फैमिली ए ई आता है पीछे, ध्यान रखिए। सोलान ए सी ए ई आता है, होमिनिडे ए ई, ठीक है, मस्किडे, फेलिडे, कैनिडे, ए ई जब भी पीछे आता है तो वो फैमिली होता है, ऑर्डर नहीं, ठीक है, फैमिली है। ऑर्डर क्या है इसका? डिप्टेरा। हाउस फ्लाई कौन से ऑर्डर को बिलोंग करता है? डिप्टेरा। क्लास क्या है? इंसेक्टा। और किंगडम क्या है? तो हम बोलेंगे कि एनिमेलिया। और फाइलम क्या है? तो हम बोलेंगे नॉन कॉर्डेटा, ठीक है, ध्यान रहेगा। तो ये नॉन कॉर्डेटा हो जाता है। फाइलम की बात हो रही बच्चों, यहाँ पे इन्होंने गलत कर दिया लिख के, <clears throat> है ना, गड़बड़ लिख दिया इन्होंने यहाँ पर। और अरे हाँ सही तो लिखा है, क्या बोल रही हूँ मैं, सही लिखा है, सही लिखा है, not wrong, I don't know how I did this mistake, ठीक है, बिल्कुल सही लिखा है। आर्थ्रोपोडा फाइलम है इसका, नॉन कॉर्डेटा के अंदर आर्थ्रोपोडा फाइलम है, बिल्कुल सही लिखा है, कुछ भी गड़बड़ नहीं है, ठीक है, बिल्कुल सही है। Arthropoda is the phylum for the insects, ठीक है। Then आता है मैंगो, तो हमारे मैंगो का नाम है मैंगीफेरा इंडिका, ठीक है, मैंगीफेरा जीनस, इंडिका स्पीशीज। उसके बाद क्या आता है? उसके बाद हम बात करेंगे जीनस हो गया, स्पीशीज हो गया, फिर फैमिली। तो मैंगो किस फैमिली को बिलोंग करता है? मैंगो एनाकार्डिएसी, क्या नाम है? एनाकार्डिएसी, ठीक है। इसके बाद में इसका ऑर्डर क्या है? सैपेंडेल ऑर्डर को बिलोंग करता है, सैपेंडेल। फिर इसका क्लास क्या है? तो इसका क्लास जो है it is डाइकॉटिलिडॉन है, मतलब इसके पास दो कॉटिलिडॉन्स होते हैं, बीज को तोड़ेंगे तो। और इसका फाइलम या डिवीजन क्या है? ये एंजियोस्पर्म या फ्लावरिंग प्लांट है। फिर बात करते हैं वीट की। वीट है ट्रिटिकम एस्टिकम, ठीक है, क्या नाम है इसका? ट्रिटिकम एस्टिकम। ट्रिटिकम इसका जीनस है और एस्टिकम इसका स्पीशीज है। फिर बात करते हैं इसकी फैमिली क्या है? फैमिली है पोएसी, क्या नाम है? पोएसी। फिर ऑर्डर, ऑर्डर का मतलब <clears throat> जब हम बात कर रहे हैं कि क्लोजली रिलेटेड फैमिलीज किसमें बिलोंग करते हैं तो ऑर्डर बोलते हैं, ठीक है। तो ऑर्डर है पोएल्स, पोएल्स ऑर्डर में बिलोंग करता है। फिर इसका क्लास क्या है? तो इसका क्लास है मोनोकॉटिलिडॉन है, इसके पास सिर्फ एक ही कॉटिलिडॉन होता है, सीड इसका दो अलग अलग कॉटिलिडॉन्स में सेपरेट नहीं हो पाता। और फाइलम या डिवीजन क्या है इसका? ये भी एंजियोस्पर्म है, ठीक है, फ्लावरिंग प्लांट है, ठीक है। तो ये सारे आपको याद रखने हैं। तो ये चार आपके पास में एग्जाम्पल्स दिए हैं, ये मैंडेटरीली आपको पूरा सीक्वेंस वाइज याद होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है बच्चों? अगर मैं क्विकली आपसे पूछूँ मैंगो का you know family क्या है, तो आपको फटाफट बताना है एनाकार्डिएसी है, ठीक है। मैंने पूछा वीट का ऑर्डर क्या है, तो बोलेंगे पोएल्स है, ठीक है। मैंने कहा होमोसेपियन में जीनस कौन है, तो आप क्या बोलोगे? होमो है। मैंने कहा इसमें स्पीशीज कौन है? सेपियन है। मैंने अगर पूछा आपसे कि वीट के अंदर जो है किंगडम या डिवीजन क्या है, तो आप बोलेंगे एंजियोस्पर्म्स है। मैंने कहा मैंगो के अंदर जो है ऑर्डर कौन सा है, तो आपको फटाफट सब चीजें आपको कैसे आनी चाहिए, फटाफट क्विकली ऑन पॉइंट याद रहनी चाहिए, ठीक है बच्चों। तो this is how you will be remembering all the things. इसको जैसे मैंने NCERT लाइन बाय लाइन पढ़ाया है, एक बार ये NCERT लाइन बाय लाइन मेरे साथ पढ़ने के बाद में रिविजन भी एक बार कर लेना, फिर ये आपको चैप्टर हंड्रेड परसेंट परफेक्शन से समझ में आ जाएगा।
So by this we are done with our chapter, we are done with this living world chapter complete हो चुका है, 100% NCERT कवर हो चुका है, इसमें एक भी वर्ड हमने NCERT का नहीं छोड़ा है इस क्लास में। और हम लोगों ने न्यू रैशनलाइज सिलेबस को ध्यान में रखते हुए क्लास लिया है। मैंने आपको कुछ भी नहीं पढ़ाया जो पुराना था, मैंने आपको वही पढ़ाया जो आपके एग्जामिनेशन में इस साल से आएगा, नीट में इस साल से आएगा। ठीक है बच्चों, so don't forget to like this video, don't forget to share the video with all your friends and don't forget to subscribe VEDANTU NEET MADE EJEE, क्योंकि इसी चैनल पे मैं आप लोगों को बहुत सारे चैप्टर्स पढ़ाने वाली हूँ आपके नीट एग्जामिनेशन के लिए। So follow me on VEDANTU NEET MADE EJEE and be there in every class. Thank you so much. Have a great day ahead.